Hey guys, welcome to Resource Point, myself Rishika और आज अभी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं PT 365 जो कि हमारे Environment की है। तो काफ़ी टॉपिक हम लोग ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं। आज देखते हैं कि हमें क्या स्टार्ट करनी है। हम लोग वाटर कंजर्वेशन भी देख लिए, सॉइल पॉल्यूशन भी देख लिए, कुछ मिसलेनियस टॉपिक देख रहे थे, तो इसमें हम लोग single use plastic already cover कर चुके हैं। आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं इंडिया की फर्स्ट ई वेस्ट क्लिनिक। तो इससे रिलेटेड देखते हैं कि और कितनी टॉपिक कंप्लीट कर पाते हैं। फिर हम लोग बायोडाइवर्सिटी पे चलेंगे जो कि अगेन वेरी इंपॉर्टेंट आपकी एक कहते हैं ना कि सेक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट है UPSC प्रीलिम्स के लिए, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। और इस बार बहुत ही ज़्यादा धांसू सारी टॉपिक्स हैं, तो क्योंकि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ही बहुत अच्छी अच्छी टॉपिक्स यहाँ पे दी गई है, जिससे कि बहुत ज़्यादा चांसेस है क्वेश्चंस पूछने का। तो चलिए देखते हैं कि कितना हम लोग यहाँ पे कंप्लीट कर पाते हैं आज। और प्रीवियस लेसन से कुछ क्वेश्चंस मैं पूछी थी तो उसके आंसर बता देती हूँ। साथ ही आज के लिए आपके पास कुछ फ्रेश क्वेश्चन होगा जिसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देनी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये थर्ड पार्ट से मैं कुछ क्वेश्चन पूछी थी। फर्स्ट है कि यहाँ पे आपको बतानी है कि सिक्स सिटीज़ जो कि हमारी इंडियन सिटीज़ थी जो कि आज की डेट में सी फोर्टी की मेंबर है। सेकंड वन इज़ कि कौन सी केमिकल है जो कि मेनली यूज़ होती है ब्लोइंग एजेंट जैसा, वो भी हम लोग रिजिड जब पॉलीयूथरीन फॉर्म बनाते हैं तो इसके प्रोडक्शंस में ब्लोइंग एजेंट जैसी कौन सी हम लोग केमिकल इस्तेमाल करते हैं। थर्ड इज़ कि वायु से आप लोग क्या समझते हो, फुल फॉर्म क्या है वायु की। And fourth one is fly ash से आप लोग क्या समझते हो। तो ये छोटी छोटी डेफिनेशंस है, मे बी आप लोग से पूछ लिया जाए कहीं भी तो आप लोग क्लियर कट रहो, इसलिए मैं इस तरह की क्वेश्चंस पूछती हूँ। आइए अब आंसर देख लेते हैं। सबसे पहले सी फोर्टी, तो सी फोर्टी एक ग्रुप है जिसमें कि हमारे इंडिया की सिक्स सिटीज़ है आज की डेट में इसकी मेंबर है। फर्स्ट है यहाँ पे बेंगलुरु, सेकंड है चेन्नई, थर्ड यहाँ पे दिल्ली, फोर्थ है यहाँ पे जयपुर, फिफ्थ यहाँ पे कोलकाता एंड सिक्स्थ यहाँ पे मुंबई। तो सब यहाँ पे मेजोरिटी मेट्रोपॉलिटन ही है, तो इसलिए आप लोग को ध्यान रखना है। सेकंड वन इज़ जो हम लोग यहाँ पे पॉलीयूथरीन को फोम बनाने के लिए जो इस्तेमाल करते हैं, ये है हमारी केमिकल हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन 141B। तो इंडिया अभी करेंटली जो है इसको फेज आउट कर दी है, यानी कि इंडिया में अब ये जो है इसकी इमिशन पूरी तरीके से कट हो गई है, तो इसलिए भी ये न्यूज़ में थी और इस तरीके से भी आपसे घुमा के क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो ध्यान रखिएगा। अब आते हैं वायु। वायु stand for wind augmentation purifying unit. तो ये एक एयर पॉल्यूशन कंट्रोल डिवाइस है। सबसे पहली बात जो कि हमारे एरिया जो 500 मीटर में है उसको यहाँ पे प्योरीफाई करती है। ये आपका डेवलप किया गया है council of scientific and industrial research के द्वारा। साथ ही यहाँ पे नेरी भी है, C S I R and NEERI. NEERI stand for national environmental engineering research institution है, जो कि यहाँ पे Environment से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम होती है ना उसको रिसर्च किया जाता है, उसके बाद ही यहाँ पे आपका कुछ भी चीज़ को लॉन्च किया जाता है। तो वायु के बारे में याद रखना है। और लास्ट यहाँ पे फ्लाई ऐश। फ्लाई ऐश क्या होता है कि ऐश मतलब आप लोग समझ ही रहे हो, एकदम फाइन पाउडर होती है जो कि बाई प्रोडक्ट है। जब भी कोई कोल वगैरह जलती है ना, इसको जलाया जाता है, बर्न किया जाता है हमारे थर्मल पावर प्लांट में, तो उसके बाद एक धुआं धुआं निकलता है, एकदम से आपको देखने को मिलेगा कुछ फाइन पाउडर जैसा है जिसको हम लोग फ्लाई ऐश कहते हैं। तो फ्लाई ऐश का भी बहुत तरीके से अल्टरनेटिव इस्तेमाल करने के लिए बताया जा रहा था कि हमारे कंट्री में फ्लाई ऐश बहुत ज़्यादा, क्योंकि कोल बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है ना। आप लोगों को पता है कि थर्मल पावर प्लांट में हम लोग इलेक्ट्रिसिटी जो जनरेट करते हैं वो कोल का इस्तेमाल करके करते हैं, क्योंकि कोल बहुत ज़्यादा सस्ता होता है as comparison to other alternative. तो हम लोग के इंडिया में कोल हाँ कोल हम लोग इस्तेमाल करते हैं। तो एक तो है कि हम लोग के कंट्री में जितना हम लोग प्रोडक्शन करते हैं उतना हम लोग एक्सपोर्ट भी करते हैं, तो हम लोग तो इस चीज़ में बहुत ही महारत हासिल किए हुए हैं और कोल को हम लोग इस्तेमाल करते हैं। अब कोल से जो है फ्लाई ऐश बहुत ज़्यादा निकलती है, जिससे कि Environment पॉल्यूट हो रही है और अदर चीज़ों को भी यहाँ पर डिस्ट्रैक्ट कर रही है, डिस्टर्ब कर रही है। तो क्यों ना हम लोग जब ये फ्लाई ऐश हमारे निकल ही रहे हैं तो फ्लाई ऐश को हम लोग अच्छा खासा इस्तेमाल में लगा दें, इसका फिर से हम लोग इसको रीयूज़ करें। तो इस चीज़ों के बारे में आर्टिकल थी, काफ़ी अच्छी आर्टिकल थी, आप लोग भी उसको जाके ज़रूर पढ़िएगा। लास्ट पार्ट है जो कि यहाँ पे थर्ड पार्ट है। और हाँ, और भी टॉपिक्स को देखने के लिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करनी होगी। प्लेलिस्ट में आकर आप लोग डिफरेंट PT365 को देख सकते हो। तो चलिए आज के लिए आपके पास 5 क्वेश्चन है, क्योंकि अब आप लोग को 5 क्वेश्चन मिलेंगे टोटल। फर्स्ट है कि जल साथी प्रोग्राम। जल साथी प्रोग्राम फर्स्टली आपको बतानी है कि कौन सी स्टेट की है, ये नेशनल नहीं है, ये किसी स्टेट की प्रोग्राम है। सेकंड थिंग कि ये किस चीज़ पे है, इसका एम क्या है, ये बतानी है। बहुत अच्छी प्रोग्राम है, इसलिए मैं अलग हट के पूछ रही हूँ, क्या पता पूछ लिया जाए। वैसे UPSC में ना बहुत ही कम आप लोग देखो कि स्टेट स्टेट प्रोग्राम से कुछ क्वेश्चन होते हैं, नहीं के बराबर होते, एक दो पूछ लिया जाता है जो कि काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में होती है। जैसे कहीं कहीं की जो वाटर हार्वेस्टिंग आपकी पॉलिसी होती है या फिर किसी स्टेट की आपके फार्मर्स को हेल्प करने का कोई पॉलिसी होता है, तो इस तरीके की पॉलिसी जो लैम लाइट में आ जाती है ना, उससे ही क्वेश्चंस UPSC पूछती है। लेकिन इस तरीके के क्वेश्चन से आप लोग को फ़ायदा होगा कि आप लोग कहीं ऐसे लिख रहे हो या फिर आंसर राइटिंग लिख रहे हो तो मे बी आप लोग इसको कोट कर सको। सेकंड है कि यहाँ पे आपको 7 स्टेट का नाम बताना है जो कि अटल भूजल योजना के अंदर यहाँ पे उस स्टेट को लिया जा रहा है जिसमें कि ग्राउंड वाटर पे काम किया जाएगा। तो 7 स्टेट को चूज़ की गई है, तो उन्हें 7 स्टेट का नाम आप लोग को याद होनी चाहिए। थर्ड वन इज़ कि आप लोग बायो रेमेडिएशन से क्या समझते हो, वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है ये, ये आप लोग समझोगे ना तो काफ़ी चीज़ें आपकी Environment की जो है ना कंप्लीट हो सकती है। फोर्थ वन इज़ आपको बताना है कि यहाँ पे कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जिन्होंने यहाँ पे थीम रखी है वर्ल्ड Environment डे का, ये है बीट प्लास्टिक पॉल्यूशन। तो कौन सी यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन है जिन्होंने ये थीम डिक्लेयर करी है। सेकंड यहाँ पे फिफ्थ क्वेश्चन है कि माइक्रो प्लास्टिक और माइक्रो बीट्स ये है क्या। ये बहुत ही स्मॉल आपकी देखने को मिलेगा कि वर्ड है, लेकिन इसका जो मीनिंग है ना वो बहुत वास्ट लेवल पे है। और सारी चीज़ें अगर हम लोग प्लास्टिक पॉल्यूशन के बारे में पढ़ रहे हैं और हम लोग माइक्रो प्लास्टिक और माइक्रो बीट्स के बारे में नहीं जान रहे ना, तो फिर तो मत ही पढ़िए प्लास्टिक पॉल्यूशन के बारे में, आप लोग मत ही बोलिए, ठीक है। <laughs> तो इस, इस तरीके की बातें आ जाती है क्योंकि ये बहुत ही आपकी माइन्यूट सी इन्फॉर्मेशन है, इसके बारे में आपके पास क्लियरिटी होनी चाहिए। तो चलिए फटाफट आंसर दे दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल में। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट टॉपिक से। ये है इंडिया की फर्स्ट ई वेस्ट क्लिनिक। तो न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि रिसेंटली भोपाल म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन और साथ ही साथ सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने एक एग्रीमेंट साइन करी है कि कंट्री की पहली जो ई वेस्ट क्लिनिक है वो यहाँ पे भोपाल मध्य प्रदेश में ये आपका सेटअप किया जाएगा। तो ई वेस्ट क्लिनिक है, जैसे कि आप लोग को कुछ भी सर्दी जुकाम खांसी या कुछ भी होता है तो आप लोग जो है डॉक्टर की क्लिनिक पहुंच जाते हो, डॉक्टर के हॉस्पिटल पहुंचते हो या फिर उनकी क्लिनिक पहुंच जाते हो, तो ये बात है। तो अब यहाँ पे ई वेस्ट यानी कि जो इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट है, जैसे कि आप लोग मेरे लेसन को मोबाइल में सुन रहे हो, टैब में सुन रहे हो या फिर लैपी में सुन रहे हो या फिर टेलीविज़न में सुन रहे हो <laughs> टेलीविज़न में ब्रॉडकास्ट नहीं हो रहा है, मतलब कि आप लोग कनेक्ट करके सुन रहे हो, ओके। तो कहने लगो कि मैम आप टीवी में आने लगे हो, तो ऐसी बात नहीं है। तो ये आप लोग अगर कोई भी इलेक्ट्रॉनिक मीडियम इस्तेमाल कर रहे हो मेरे लेसन को सुनने के लिए, तो वो क्या हो गया, अगर वो ख़राब हो गई तो वो तो अल्टीमेटली आपका कचरा ही हो गया। तो ई वेस्ट क्लिनिक जो है वो बनाने की बात की गई है और सबसे पहले जो है मध्य प्रदेश के भोपाल में बन रही है, इसको याद रखिएगा। अब ई वेस्ट क्लिनिक के बारे में डिटेल देख लेते हैं कि इसमें होगा क्या। इसमें ये होगा कि सेग्रीगेट किया जाएगा, जितने भी कचरे होंगे इलेक्ट्रॉनिक के उसको अलग किया जाएगा, फिर उसको प्रोसेस किया जाएगा, फिर सारे वेस्ट को डिस्पोज किया जाएगा, यानी कि यहाँ पे हाउस होल्ड के है या फिर कमर्शियल यूनिट है, घर से भी निकल सकते हैं, बहुत सारे कचरे होते हैं, जैसे कि आप लोग देख लो ये मोबाइल है, लैपी है, टेलीविज़न है, आपकी बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स है जो कि आप लोग आए दिन इस्तेमाल करते हो। साथ ही कमर्शियल यूनिट यानी कि कमर्शियल जो आपका कंपनीज़ वगैरह है तो उन सबसे भी जितना भी तरीके का इलेक्ट्रॉनिक कचरे निकल रहे हैं तो उनको यहाँ पे अलग किया जाएगा, प्रोसेस किया जाएगा और फाइनली उस कचरे को डिस्पोज भी किया जाएगा। तो ये जो क्लिनिक है ये थ्री मंथ पायलट प्रोजेक्ट में चलाया जाएगा। सबसे पहले ये जो भोपाल में आपका इस्टेब्लिश किया जा रहा है तो तीन महीने के बेसिस पे देखा जाएगा कि ये प्रोजेक्ट कितना अच्छा काम कर रहा है। अगर ये सक्सेस हो गया तो फिर इसको जो है ना पूरे थ्रू आउट द कंट्री जो है इसको चलाया जाएगा। इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट की बात करें तो इसको डोर टू डोर कलेक्ट किया जाएगा, यानी कि जैसे अभी कचरे आप लोग के वेस्ट आपकी वेस्ट कलेक्ट करने के लिए आते हैं ना, सुबह सुबह गाड़ी वाला आया है कचरा निकाल, तो उसी तरीके से ये आएगा कि फिर आएगा कि गाड़ी वाला आया है तो इलेक्ट्रॉनिक कचरा निकाल, तो <laughs> तो ये इलेक्ट्रॉनिक कचरा निकालने के लिए भी आप लोग के डोर टू डोर आपको कलेक्ट करने के लिए आएंगे और इसको जो है ना डिपॉजिट किया जा सकता है डायरेक्टली, वो भी क्लिनिक में, तो आप लोग जाके वहाँ पे भी डिपॉजिट कर सकते हो और उसके बदले में आपको कुछ फ़ीस भी मिलेगा। तो ये बहुत ही बेटर है ना, क्योंकि इतना मेहनत कौन करेगा, जब तक हम लोग को कुछ इन रिटर्न मिलता नहीं है तब तक हम लोग मेहनत करने से बहुत ज़्यादा आलस में आ जाते हैं। तो मान लीजिए आपकी मोबाइल वगैरह ख़राब हो गई, अब एकदम से दम तोड़ दिया आपकी मोबाइल और अब ये चलने वाली नहीं है, चाहे कितना भी आप लोग मशक्क़त कर लो, तो एक काम करो कि इसको इधर उधर रखने से और फेंकने से बेटर है कि आप लोग जो क्लिनिक है वहाँ जाके दे दो, उसके बदले में आपको कुछ मिनिमम अमाउंट भी मिल जाएगा, है ना, बहुत अच्छा बात है, अपना भी काम बन जाएगा। C B C B C P C B जो है सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड, ये भी एक टेक्निकल सपोर्ट प्रोवाइड करेगी इस यूनिट में, और जो क्लिनिक है वो यहाँ पे कंप्लायंस भी कंसीव करेगी किससे, तो हमारे यहाँ ऑलरेडी एक रूल्स है सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स, तो इसके साथ भी इसकी जितनी भी रूल्स रेगुलेशन है उसको कंप्लायंस में लाया जाएगा, यानी किसी के साथ जोड़ जाड़ के काम किया जाएगा। अब ई वेस्ट है क्या ये समझ लेते हैं, बातें तो समझ लिए करना क्या है, लेकिन अब ई वेस्ट है क्या ये समझते हैं। जो डिस्कार्डेड और end of life electronic product, यानी कि आप लोग की कोई भी इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट का लाइफ जो है ना ख़त्म हो गया, एक्सपायर्ड हो गया, तो वो सारी प्रोडक्ट जो कि आपका कंप्यूटर भी हो सकता है या फिर कोई इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी में यूज़ होने वाला इक्विपमेंट भी है, होम अप्लाइंसेस भी है। होम अप्लाइंसेस भी आप लोग क्या देखोगे, माइक्रो ओवन हो गया, आपकी मिक्सर ग्राइंडर हो गई, ये सारी चीज़ें हो गई। ऑडियो वीडियो प्रोडक्ट है कोई, या फिर सारे पेरिफेरल जो कि पॉपुलरली उसको हम लोग इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट कहते हैं। तो ये सारी आ गई ई वेस्ट के अंदर, यानी कि मिला जुला के आप लोग घर पे जो है सारी चीज़ें देख रहे हो जो कि इलेक्ट्रॉनिक से ऑपरेट हो रहा है, तो उसको ई वेस्ट में आप लोग इंक्लूड कर दो। अब हैजार्ड ऑफ ई वेस्ट की बात करें तो हैजार्डियस और जो टॉक्सिक सब्सटेंस है, यानी कि क्या क्या ऐसी गंदी चीज़ें हैं, टॉक्सिक है। टॉक्सिक कहने का मतलब क्या होता है कि जो हमारे लिए अच्छा नहीं है, हमारे Environment के लिए अच्छा नहीं है, या फिर स्पेशीज जीव जंतु के लिए अच्छा नहीं है, यानी कि हमारे हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है। हम लोग ये मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप लोग सुनते होंगे कि ज़्यादा देर तक मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, इससे हमारे माइंड पर हार्मफुल इफेक्ट होता है, हमारे मेमोरी लॉस होने वाली भी ऐसी भी बहुत सारी आती थी, हमारे आइज़ पे इम्पैक्ट होता है। तो ये सारी चीज़ क्या है ना कि इसमें कुछ ना कुछ केमिकल है जो कि हमारे बॉडी की जो केमिकल लोचा है उसको डिस्टर्ब कर देती है। जैसे कि लीड है, लीड क्या है कि सारे इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट में पाई जाती है। कैथोड रे ट्यूब है, यहाँ पे प्रिंटेड सर्किट बोर्ड है, तो लीड ना कहीं ना कहीं ये जो है आ, हमारे बॉडी के लिए एक अच्छा नहीं है। साथ ही कैडमियम है, कैडमियम तो आपके monitor, C R T, P C S, computer batteries, metal insure और मेटल पार्ट ये सब में पाई जाती है। मरकरी की बात करूँ तो मरकरी हमारे स्विचेस में, फ्लैट स्क्रीन जो मॉनिटर है, यानी कि आज की डेट में आप लोग देखते हो कि टीवी स्क्रीन भी एकदम फ्लैट वाली आने लगी है, तो उसमें भी आपका जो मॉनिटर है mercury, even C F L ball में भी, अब तो सी एफ एल बल्ब इस्तेमाल होता है, पहले के ज़माने पे वो सौ वाट वाला बल्ब येलो येलो इस्तेमाल करते थे, तो सी एफ एल में भी मरकरी होती है। साथ ही साथ पोली क्लोरिनेटेड बाईफेनाइल है जो कि यहाँ पे कैपेसिटर और ट्रांसफार्मर में है। ब्रोमिनेटेड फ्लेम रिटार्डेंट है जो कि प्रिंटेड सर्किट बोर्ड में है, प्लास्टिक कैसेस में है, केबल, ये सारी चीज़ों में आपको देखने को मिलेगा। तो मिला जुला कर आप लोग देख रहे हो लीड है, कैडमियम है, मरकरी है, ब्रोमीन है, तो ये क्लोरीन बाईफिनाइल है, तो ये सब अल्टीमेटली जो है ना टॉक्सिक केमिकल में इंक्लूड होती है और ये सारी चीज़ें हमारे इलेक्ट्रॉनिक्स में इंक्लूड है। तो ये एक प्रॉब्लम है। अब ई वेस्ट देखते हैं कि क्या मिला जुला कर इसका हिसाब किताब है हमारे इंडिया में। ई वेस्ट की बात करूँ तो इंडिया में जो जनरेट होती है टोटल टू मिलियन टन्स तक का होता है। ओ my god, two million tons, आप लोग समझ रहे हो कितने भारी मात्रा में जो है हम लोग ई वेस्ट जनरेट कर रहे हैं एनुअली, और हम लोग इसमें पीछे भी नहीं है, हम लोग फिफ्थ रैंक आ रहे हैं, वो भी बराबर से यूएस है, चाइना है, जापान, जर्मनी, इसके बाद हमारी ही रैंकिंग है, यानी कि हम लोग टॉप फाइव में इंक्लूड हो गए। समझ सकते हैं कितना अच्छा काम हो रहा है। इवन आप लोगों को पता है हमारे कंट्री में सबसे ज़्यादा मोबाइल फ़ोन भी इस्तेमाल किया जाता है। अर्बन सिटीज़ में आप लोग देखोगे तो मोबाइल पेनिट्रेशन जो है लास्ट टू ईयर्स में बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो गई है, up to seven eight times increase हो गई है। मैं एक न्यूज़ देख रही थी, उसी में बताया गया था कि मोबाइल फ़ोन का पेनिट्रेशन बहुत ज़्यादा इंडिया में बढ़ा है और वो भी एट वंस बढ़ा है, सडन बढ़ा है। जब से ये फोर जी वगैरह का जो आने लगा है ना, तब से जो है हाई स्पीड इंटरनेट और जियो, जियो तो सबको मालामाल ही कर दिया। तो इस तरीके से जो है ना हमारे कंट्री में बहुत बड़ी है। तो हम लोग जो है रैंक फिफ्थ आ गए। जितना ज़्यादा मोबाइल यूज़र्स होंगे और जितना ज़्यादा मोबाइल यूज़ करेंगे उतना ज़्यादा जो है आप लोग का जनरेट भी होगा, कचरा भी जनरेट होगा, है कि नहीं।
तो ये सारी बातें। सेंटर्स में आप देखोगे कि सेंटर ने ई वेस्ट रूल लेकर आई है, जिसमें ज़रूरत है कंपनियों को कि वो यहाँ पे जो भी इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट बनाते हैं और बेचते हैं तो वो भी यहाँ पे जो ई वेस्ट जनरेट होता है ना उनके खुद के गुड से, तो उनको वो सर्टेन अमाउंट में जो है सर्टेन परसेंटेज में वो कलेक्ट भी करे। इट मीन्स कि जैसे आप लोग देख लीजिए कि सैमसंग है, अगर सैमसंग कंपनी जो है इतनी मोबाइल्स बेचती है, इतनी गैलेक्सी बेचती है, तो वो जब ख़राब होती है तो उन्हीं का ये डिपार्टमेंट है कि वो जो ख़राब हो रही है ना उनको वो कलेक्ट करे। तो यानी कि अगर आप लोग सैमसंग यूज़र्स हो तो सैमसंग यूज़र्स क्या करेंगे कि आपकी मोबाइल, आपकी टैब वगैरह कुछ भी ख़राब होती है तो आप लोग सैमसंग के जो स्टोर है वहीं पे जाकर आप लोग वापस दो, उसके बदले में आपको कुछ मिनिमम अमाउंट मिल जाएगा। तो ये काम भी करने के लिए सेंटर यहाँ पे कह रही है। साथ ही साथ ई वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स भी देख लेते हैं 2016, क्योंकि बातें तो इसी के साथ की जा रही है ना, क्योंकि लास्ट ईयर भी आप लोग देखे थे ई वेस्ट से रिलेटेड आपकी क्वेश्चंस आई थी, तो क्या पता अब ई वेस्ट हम लोग और भी बड़े पैमाने पे काम किया जा रहा है। अब हमारे यहाँ तो इस तरीके का क्लिनिक भी खुलने की बातें हो रही है, तो मे भी और भी क्वेश्चंस पूछा जा सकता है। तो ई वेस्ट रूल भी देख लेते हैं 2006 की। ये सारे स्टेक होल्डर्स पे एप्लीकेबल है, जैसे कि ये प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑर्गेनाइजेशंस पे। हम्म, प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑर्गेनाइजेशन, इस पे क्वेश्चन पूछा गया था कि ये है क्या, ठीक है। और उसके बाद ये कंज्यूमर पे भी है और डिसमेंटर्स में भी है, रिसाइकलर्स में भी है, डीलर्स में भी, मैन्युफैक्चरर्स में भी है। तो ये बात आप लोग देख लीजिए कि कितना क्वेश्चन पूछा गया। एक तो ई वेस्ट से रिलेटेड आपका लास्ट ईयर था, उसके बाद प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पूछा गया था कि इसका प्रॉपर मीनिंग क्या है। प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑर्गेनाइजेशन यानी कि जो प्रोड्यूस कर रहे हैं उन्हीं की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अभी जो मैं एग्जांपल दी ना कि सैमसंग वाले ही जो मोबाइल यहाँ पे आपके बेच रहे हैं, मोबाइल हो, टैब हो, जो भी चीज़ आप लोग को दे रहे हैं, आप लोग का ख़राब हो रहा है ना, तो यहाँ पे वो सैमसंग कंपनी ही की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो इस तरीके का जो ई वेस्ट जनरेट हो रहा है ना उसको वो कलेक्ट करे। तो ये इसकी प्रॉपर मीनिंग है। अब इसके बारे में पूछ लिया गया, देख ले देख रहे हैं किस तरीके से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। जैसे ही आप लोग पढ़ रहे हो वर्ड टू वर्ड पढ़िए और इसी से क्वेश्चन पूछा जाता है। और आप लोग क्या बोलते हैं कि मैम नहीं, आप लोग आप बहुत ज़्यादा इन डेप्थ जाके पढ़ाते हो, इतना ज़्यादा डिटेल आप डिस्क्राइब मत करो, बस टॉपिक क्या है ना, टॉपिक का ओवरव्यू दे दीजिए, इससे हमारा भी टाइम बचेगा, आपका भी टाइम बचेगा, एनर्जी बचेगा। कहाँ जाना है इतना बचा बचा के, मुझे तो यही नहीं समझ में आता। UPSC का तैयारी कर रहे हो आप लोग, आप लोग इतना बचाने के बारे में सोचोगे तब तो हो गया। पूरे अच्छे से टाइम का यूटिलाइज़ कीजिए, एक एक वर्ड को जो दाना चुगती है ना जैसे चिड़िया, उस तरीके से चुग चुग के पढ़िएगा ना तो ही आप लोग का कल्याण हो पाएगा। अदरवाइज़ फिर जब एग्जाम दे के आओगे तो फिर आप लोग बोलोगे कि कहाँ कमी रह गई, फिर उसके बाद वो देवदास बनने के अलावा और कोई कोई ऑप्शन भी नहीं रह जाता है। तो उस तरीके का काम मत कीजिए, मैं यहाँ पर डिटेल पढ़ा रही हूँ तो पढ़ लीजिए ना, क्या दिक्कत है। वैसे बहुत सारी चैनल अवेलेबल है जहाँ पर आपको ओवरव्यू मिल जाएगा। ओवरव्यू आप लोग को चाहिए तो दूसरी चैनल भी आप लोग अडॉप्ट कर सकते हो, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये एक तो इसमें ये बात कही गई थी कि जो यहाँ पे कंपनीज़ हैं अगर वो यहाँ पे प्रोड्यूस कर रही है तो अल्टीमेटली जो ई वेस्ट जनरेट हो रही है वो उन्हीं का रिस्पॉन्सिबल होना चाहिए कि वही यहाँ पे कलेक्ट करें। साथ ही यहाँ पे कलेक्शन मैकेनिज्म में जो बेस्ट अप्रोच है वो होना चाहिए। कलेक्शन मैकेनिज्म में बेस्ट अप्रोच जिसमें क्या है ना कि कलेक्शन सेंटर हो। अब हम लोग खरीदने तो खरीदने वाला जो सेंटर होता है वहाँ पे जाते हैं, जहाँ पे भी सैमसंग पे हम लोग चले जाते हैं।
जहाँ पे नोकिया स्टोर है, जहाँ पे आपकी ओप्पो है, वीवो है, वहाँ हम लोग चले जाते हैं। लेकिन कलेक्शन स्टोर भी होना चाहिए। जब आप लोग की मोबाइल वगैरह ख़राब हो गई, किसी भी कंपनी की हो, तो आप लोग का वहाँ पे पर्टिकुलर एक जगह होना चाहिए जहाँ पे आप जाके दे सको। कलेक्शन पॉइंट होना चाहिए, टेक बैक सिस्टम होना चाहिए। जब आप लोग मोबाइल खरीदते हो ना, तभी आप लोग के पास ये ऑफर होना चाहिए कि आप लोग जो है ना इसको यहीं पे आके वापस दे सकते हो या फिर उस जगह जाके आप लोग वापस दे सकते हो। साथ ही यहाँ पे प्रोड्यूसर के द्वारा जो है कलेक्ट भी करना चाहिए। तो ये सारी चीज़ भी यहाँ पे इंक्लूड है। साथ ही यहाँ पे इवन आपका जो कंपोनेंट है और स्पेयर पार्ट है इलेक्ट्रॉनिक और इक्विपमेंट, इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट का, वो भी यहाँ पे कवर किया जा रहा है, उसको भी आप दे सकते हो। मरकरी जिसमें कि आपका लैंप वगैरह है, जैसे कि सी एफ एल वगैरह आ गई तो वो भी इंक्लूड है। सी एफ एल बल्ब खत्म ख़राब होता है तो आप वापस दे दो। होता है ना यार, अम, मुझे एक चीज़ याद नहीं आ रही है, लेकिन एक था जहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी बिल सबमिट करने जाती थी तो वहाँ पे मिलता था सी एफ एल, बहुत ही सस्ते रेट पे मिलता था। और वो लोग ये भी रखते थे ना कि आप लोग का अगर सी एफ एल ख़त्म भी हो जाता तो आप लोग यहीं पे आके वापस दे दीजिएगा। ये था एक दो साल पहले की मुझे कहानी याद आ रही है, ठीक है। तो इस तरीके का कभी काम हो सकता है, जैसे कि हम लोग सी एफ एल बॉल कहीं भी फेंक देते तो वो ना फेंके, इससे अच्छा कि उसी को वापस कर दे, वो फिर से रीयूज़ करेंगे, रीयूज़ करवाएंगे हम लोग से। साथ ही यहाँ पे interest bearing deposit refund scheme भी है, यानी कि यहाँ पे आपका जो डिपॉजिट किया जाएगा उसके ऊपर आपको इंटरेस्ट भी दिया जाएगा। इस तरीके का स्कीम है जो कि चार्ज करना चाहिए प्रोड्यूसर के द्वारा, वो भी कंज्यूमर पे जब वो यहाँ पे परचेज़ कर रहे हैं। यानी कि जब भी आप लोग वीवो ओप्पो खरीद रहे हो तो उस समय क्या है ना कि प्रोड्यूसर्स जो है ना वो आपसे जो प्रोड्यूस कर रहे हैं ओप्पो वीवो वो आपसे चार्ज करेंगे कि आप यहाँ पे डिपॉजिट दोगे तो उसके ऊपर आप लोग को इंटरेस्ट भी मिलेगा। साथ ही ये इंट्रोड्यूस किया गया है pan India extended producer responsibility. अब ये एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी है जो कि ऑथराइजेशन बाय सीपीसीबी के द्वारा है, क-, क-, ये आपका control pollution, central pollution control, ये आपका बोर्ड जो है ये आपका स्टेट वाइज जो ईपीआर है ऑथराइजेशन उसको यहाँ पे रिप्लेस करेगी। तो पहले क्या था ना कि यहाँ पे आपका हर एक स्टेट में था ये ऑथराइजेशन एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर, यानी कि जो प्रोड्यूस कर रहे हैं उसी की अल्टीमेटली रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो ये पहले स्टेट वाइज थी, तो अब स्टेट वाइज नहीं होगा, ये पैन इंडिया होगा, पूरे इंडिया में आपको एक देखने को मिलेगा, इस तरीके से इस पर काम होगा। ई वेस्ट मैनेजमेंट रूल 2018 की वे आई, फिर इसको अमेंड किया गया, कुछ और इसमें इंक्लूड किया गया, कुछ कमी दिखा होगा तो इंक्लूड कर दिया गया। इसका एम है कि जो ई वेस्ट रिसाइकलिंग सेक्टर है ना उसको फॉर्मलाइज करना है, और यहाँ पे जो ई वेस्ट जनरेट है यानी कि यहाँ पे ई वेस्ट जो आपका जनरेट हो रहा है उसको यहाँ पे चैनलाइज करना है। फेज़ वाइज कलेक्शन टारगेट होना चाहिए ई वेस्ट का, जिसमें कि टेन परसेंट जो क्वांटिटी ऑफ वेस्ट जनरेट हो रहा है वो यहाँ पे आपका इसको कलेक्ट करना है। साथ ही टेन परसेंट इंक्रीज होना चाहिए हर एक साल, वो भी कब तक, तो टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री तक। और टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री के बाद क्या है कि टारगेट को यहाँ पे सेवेंटी परसेंट करना चाहिए कि जितना भी आपका वेस्ट जनरेशन का क्वांटिटी है तो उसका यहाँ पे सेवेंटी परसेंट का टारगेट होना चाहिए कि जो भी इंडिकेटेड है हमारे एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी प्लान के तहत। और उसके बाद यहाँ पे ई वेस्ट कलेक्शन टारगेट जो है अलग से होनी चाहिए, जिसको न्यू प्रोड्यूस न्यू प्रोड्यूसर्स के लिए यहाँ पे ड्राफ्ट करना है। तो वो प्रोड्यूसर्स जिनके नंबर ऑफ़ ईयर्स जो सेल ऑपरेशंस है वो यहाँ पे कम होना चाहिए average life of their production product का, यानी कि कितना प्रोडक्ट का लाइफ है। जैसे कि कोई भी मोबाइल फ़ोन आप खरीदते हो, ओप्पो वीवो खरीदोगे तो कितना चलाओगे, एक साल, दो साल, चलिए दो साल से चला लिया आप लोग, तो दो साल यहाँ पे चला रहे हो तो नंबर ऑफ जो ईयर्स ऑफ सेल ऑपरेशन है, यानी कि कितने सालों में आप यहाँ पे ऑपरेशन, आपका जो number of years of sale operation है, यानी कि बेचने का जो यहाँ पे आपका जो ईयर है वो लेस होना चाहिए average life of their product, यानी कि प्रोडक्ट का जो एवरेज लाइफ है, मान लीजिए कि ओप्पो वीवो का जो एवरेज लाइफ है वो दो साल है, अब दो साल के यहाँ पे जो है ना इससे कम ही होना चाहिए जितना आप लोग नंबर ऑफ़ सेल कर रहे हो, यानी कि यहाँ पे आपका जो है नंबर ऑफ़ सेल जो है इससे कम ही होना चाहिए। तो ये चीज़ यहाँ पे कहा गया। अब है रिडक्शन ऑफ हैजार्डियस सबस्टांस, यानी कि जो इसके अंदर क्या है ना कि जो कॉस्ट है सैम्पलिंग और टेस्टिंग का वो यहाँ पे गवर्नमेंट के द्वारा किया जाता है, और अगर ये प्रोडक्ट जो है ना यहाँ पे आर ओ एच यानी कि रिडक्शन ऑफ हैजार्डियस सबस्टांस से ये कंप्लाई नहीं कर पाए तो कॉस्ट जो है ना वो यहाँ पे प्रोड्यूसर के द्वारा ही दिया जाएगा। तो ये भी बात है, यानी कि यहाँ पे जो हैजार्डियस सबस्टांसेस का जो यहाँ पे आपका इस्तेमाल है उसको कम करने का बात किया जा रहा है, क्योंकि इतना ज़्यादा आपका हैजार्डियस सबस्टांस इस्तेमाल होता है, लीड है, मरकरी है, कैडमियम है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे ठूस ठूस के भर रहे हैं, तो इससे क्या हो रहा है कि दाम बढ़ रही है, इतना कॉस्टली हो रहा है। तो ये सारी चीज़ों का ना केमिकल सबस्टांस का इस्तेमाल करना कम करना है, जिससे कि मोबाइल फ़ोन की ऑटोमेटिकली जो यहाँ पे आपकी रेट है वो कम हो जाएगी। प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑर्गेनाइजेशन है, इसको अप्लाई करना है सी पी सी बी में, वो भी रजिस्ट्रेशन के लिए, और सारी एक्टिविटीज़ जो भी इस रूल के अंदर किया जाएगा ना तो वो उनकी एक्टिविटीज़ करने के लिए इनको पहले रजिस्ट्रेशन कराना होगा सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के तहत। तो ये सारी तो बात की गई है। अब यहाँ पे सी पी सी बी इतना ज़्यादा बात हो गया तो इसके बारे में कुछ हम लोग देख भी लेते हैं। तो सी पी सी बी की अगर बात करूँ तो ये स्टैट्यूटरी ऑर्गेनाइजेशन है जिसको यहाँ पे वाटर एक्ट 1974 के तहत बनाया गया था। ये बहुत ही ज़्यादा यूनिक चीज़ है जो कि मुश्किल है याद रखना, क्योंकि हम लोग हमेशा सोचते हैं कि एक पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है तो मे बी ये Environment एक्ट होगा 1986 की जो है, लेकिन यही इसमें डिफरेंस है कि ये वाटर एक्ट 1974 की है। फर्दर आप देखोगे तो इसको यहाँ पे जो एयर एक्ट 1981 है ना, इसके तहत इसको पावर दी गई है और इसी के तहत ये काम करती है। यानी बनाया गया है कुछ और एक्ट के तहत, वाटर एक्ट के तहत, लेकिन ये जो बोर्ड काम करती है और इसको जो फंक्शन वगैरह पावर वगैरह दिया गया है वो एयर एक्ट के अंदर दिया गया। तो दोनों एक्ट के तहत जो है इसकी बातें रखी गई है। एक एक्ट के थ्रू इसको बनाया गया, स्टैट्यूटरी पोजीशन दी गई है, दूसरे एक्ट के थ्रू जो है इसकी पावर और फंक्शन डिफाइंड है। साथ ही यहाँ पर टेक्निकल सर्विस भी है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ Environment फॉरेस्ट को दिया जाता है, और इसकी प्रोविजन किसमें, तो Environment एक्ट जो 1986 की है ना, इसकी प्रोविजन इसके अंदर है। यानी कि जो भी टेक्निकल सर्विस है यहाँ पे जो मिनिस्ट्री को प्रोवाइड किया गया वो Environment एक्ट के अंदर है। तो ये तीनों पॉइंट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको घोट जाइए, यानी कि चाय में मिला के या फिर जूस में मिला के इसको घोट जाइए।
अब आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल जो कि है 2019 की पोल्यूशन एंड हेल्थ मैट्रिक्स। तो रिसेंटली एक रिपोर्ट आई है जिसका नाम ही है the 2019 pollution and health matrix global regional country country analysis. और ये जो रिपोर्ट आपकी रिलीज़ की गई है ये global alliance on health and pollution के द्वारा रिलीज़ की गई है। तो सबसे पहले इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में देख लीजिए, बहुत ही बड़ी ग्लोबल ये ऑर्गेनाइजेशन ये ये एक कोलैबोरेटिव बॉडी है जो कि यहाँ पे आपको मेंबर देखने को मिले सिक्सटी से भी ज़्यादा है। ऑब्जर्वर भी है जो कि एडवोकेट करती है रिसोर्सेज के लिए और जो भी प्रॉब्लम, जो भी पॉल्यूशन प्रॉब्लम है ना उसके लिए सॉल्यूशंस लेकर आती है। तो 2012 में क्या थी कि प्योर अर्थ जो है उन्होंने एक अलायंस को इनिशिएट की थी और ये अलायंस जो है वर्ल्ड के सारे दिग्गज के साथ थी, जैसे कि वर्ल्ड बैंक हो गई, यूनाइटेड नेशन Environment प्रोग्राम है, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम है, यूनिडो है, एशियन डेवलपमेंट बैंक है। अच्छा, आप लोगों को बताना है कि एशियन डेवलपमेंट बैंक की हेडक्वार्टर कहाँ है और साथ ही ए आई आई बी के हेडक्वार्टर कहाँ है। ये दोनों का हेडक्वार्टर आप लोग बताइएगा तो मुझे समझ में आ जाएगा कि आप लोग को फंडा क्लियर है। यूरोपियन कमीशन है, साथ ही मोर देन 25 लो लॉ लो और मिडिल इनकम कंट्रीज़ है, नॉन प्रॉफिट यहाँ पे एजेंसीज भी है जो कि मेनली जो पॉल्यूशन है ना उसी को एड्रेस करने के लिए है और सारी मतलब की हेल्थ को भी। तो ये तो रिपोर्ट के बारे में हो गया, ऑर्गेनाइजेशन के बारे में हो गई। अब यहाँ पे की हाईलाइट देख लेते हैं कि आखिर इस रिपोर्ट में क्या-क्या बातें की गई है। बताया जा रहा है कि लार्जेस्ट इन्वायरमेंटल जो थ्रेट है वो आज की डेट में पॉल्यूशन है और ये हेल्थ के लिए भी है। 2017 में जो पॉल्यूशन था वो रिस्पॉन्सिबल थी कि जो टोटल डेथ थी उसकी 15% जो डेथ हुई थी वो सिर्फ पॉल्यूशन की वजह से हुई थी, वो भी ग्लोबली बताया जा रहा है। और 275 मिलियन जो डिसेबिलिटी है, डैली बोलते हैं इसको, डिसेबिलिटी एडजस्टेड लाइफ मेजर्स, ये एक तरीके का मेजर है जिसमें कि ओवरऑल जो डिजीज का बर्डन है वो यहाँ पे नंबर ऑफ ईयर जो लॉस्ट हो रहा है ड्यू टू इल हेल्थ। जैसे कि मान लीजिए कि किन्हीं को यहाँ पे आपका कैंसर हो गया, तो कैंसर के बाद आप लोगों को पता है कि लाइफ जो है डिक्रीजिंग ऑर्डर में चले जाती है, उनका जो एक साल दो साल ज़्यादा से ज़्यादा और क्या बोलूँ इतना ही है। तो ये जो लाइफ उनका यहाँ पे ख़त्म हो रहा है, लॉस हो रहा है ना, जस्ट because क्योंकि उनकी तबीयत ठीक नहीं है, कुछ ना कुछ डिसेबिलिटी हो गया या फिर अर्ली डेथ हो गई, तो उसको हम लोग कहते हैं डिसेबिलिटी एडजस्टेड लाइफ ईयर, यानी कि डिसेबिलिटी हो गया किसी डिजीज़ के कारण और उसके कारण जो है लाइफ ईयर को एडजस्ट किया जा रहा है, तो इसके बारे में ध्यान रखना है। तो ये बातें कही गई थी 2017 में। जो रिपोर्ट है इसमें थ्री लिस्ट है, तो थ्री लिस्ट रखा गया है पॉल्यूशन इंड्यूस्ड डेथ में। इंडिया सिर्फ एकमात्र ऐसी कंट्री है जहाँ पे फीचर्स जो है ना टॉप टेन में है, वो भी सारे तीनों लिस्ट में। तो तीनों लिस्ट में हम लोग टॉप टेन में हैं। इन इस तरीके की चीज़ों में आपको देखोगे ना कि इंडिया बहुत आगे रहती है। तो पहले देख लीजिए कि annual premature pollution related death, यानी कि आपकी प्री मेच्योर टाइम से पहले जो बोलते हैं ना कि आपका डेथ हो गया, तो ये जो है पोल्यूशन के कारण डेथ हो रही है, तो इसमें हाईएस्ट नंबर है इस तरीके के डेथ का वर्ल्ड में, और 2.3 मिलियन है। उसके बाद चाइना है और उसके बाद चाइना में आपको 1.8 मिलियन देखने को मिलेगा। Annual premature air pollution related death, जो सांस एयर पॉल्यूशन यानी कि आपके हवा में जो गंदगी है, हवा में जो पॉल्यूशन है, उसके कारण क्या होता है कि हमें रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम होती है, सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है, तो उससे रिलेटेड जो डेथ है उसमें इंडिया में बहुत ज़्यादा है। इंडिया जो है सेकंड पोजीशन में है और 1.2 मिलियन डेथ हो रही है, बहुत ही क्लोज है चाइना के साथ, क्योंकि चाइना में 1.243 है और इंडिया में 1.2 फोर ज़ीरो है। तो बहुत ही क्लोज है, लेकिन फिर भी हम लोग ऑलमोस्ट टॉप में ही है। थर्ड है कि पॉल्यूशन डेथ है पर वन लाख पीपल, तो इसमें भी इंडिया आप देखोगे तो टेंथ रैंक में है क्योंकि 174 डेथ है पर वन लाख पीपल में। तो ये तीन कैटेगरी है इस रिपोर्ट के अंदर और इस तीनों कैटेगरी में इंडिया की रैंक आप लोग देखोगे तो सबसे ऊपर है। ठीक है, अब ये बताया जा रहा है। अब आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल जो कि हम लोग देखेंगे यहाँ पे बायोडाइवर्सिटी। तो बायोडाइवर्सिटी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी और साथ ही साथ आपको पता भी होना चाहिए और इसमें कन्फ्यूज़न भी उतनी ही भर भर के होती है। तो चलिए एक एक करके देखते हैं और अच्छे से देखेंगे, काफ़ी अच्छे से यहाँ पे दिया गया। वाइल्ड लाइफ और कंजर्वेशन के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले जो इस बार की रिपोर्ट है वो है हमारे ऑल इंडिया टाइगर एस्टिमेट की, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चार साल की ये जो टाइगर सेंसस रिपोर्ट है ये स्टेटस ऑफ टाइगर दिखाती है कि कित-, क्या टाइगर का स्टेटस है, को प्रीडेटर के बारे में, इनके प्रे के बारे में, इनके हैबिटाट यानी कि रहने के बारे में, इनके और भी कौन-कौन से साथी है, इन सारी चीज़ों के बारे में इस 2008 के आपके एस्टिमेट में दिखाया जाएगा। तो काउंट ऑफ टाइगर है यानी कि इंडिया में कितना ज़्यादा टाइगर है उसकी काउंट की जाती है। तो काउंट ऑफ टाइगर अगर हम लोग देखें तो ये बढ़ी है 2967 अभी हमारे कंट्री में अ, टाइगर है 2018 में, और 2014 में कितनी थी तो ये थी two two two, uh, triple two six, two thousand two hundred twenty six ये पहले थी 2014 में, क्योंकि चार साल के बाद ये सेंसस किया जाता है। ये भी ध्यान रखना है कि हर एक चार साल में आपकी टाइगर की सेंसस होती है। देन यहाँ पे जो हमारी नंबर ऑफ काउंट है टाइगर्स की वो बढ़ गई है, अब कितनी है 2967 है। अब यहाँ पे देखने को मिलेगा कि 33% राइज है टाइगर के नंबर में और हाईएस्ट एवर है, यानी कि सबसे ज़्यादा आज तक देखा जा रहा है कि इतना ज़्यादा बढ़ा है। सेंसस जो है वो यहाँ पे नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी के द्वारा लाया जाता है, साथ ही wild life institute of India है और ये कोलैबोरेशन करती है स्टेट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के साथ। World wild life fund India की बात करूँ तो ये इम्प्लीमेंटेशन आपका पार्टनर भी है, वो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ जिसे कहते हैं ना, ये वो वाली डब्ल्यू डब्ल्यू एफ नहीं जो आप लोग मारपीट वाला देखते हो, वो नहीं, ये आपकी डब्ल्यू डब्ल्यू एफ है जो कि वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड है। ये क्या करती है ना कि ये जो आपका प्रोजेक्ट है टाइगर सेंसस है, इसको इम्प्लीमेंट करने में हेल्प करती है, यानी कि फंड प्रोवाइड करती है। फंड प्रोवाइड किया जाएगा तभी तो हर जगह जा जाके आपके टाइगर का सेंसस किया जाएगा, नंबर ऑफ टाइगर्स को काउंट किया जाएगा, हर एक स्टेट में देखा जाएगा। तो ये फंड प्रोवाइड करती है, लेकिन जो काम किया जाता है, पूरी अथॉरिटी और जो रिस्पॉन्सिबिलिटी लिया जाता है वो नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी साथ ही wild life institute of India है। अब यहाँ पे फाइंडिंग देखते हैं कि क्या-क्या बातें ये निकाल कर लाए हैं और क्या-क्या बातें ये पता की हैं। तो सबसे पहले तो बात यही है कि सबसे अच्छा खासा और सबसे लार्जेस्ट नंबर में इंक्रीज़ हुआ है टाइगर में, और सबसे ज़्यादा जो टाइगर नंबर आपको देखने को मिलेगा वो मध्य प्रदेश में, और ये यहाँ पे 2014 में कितनी थी तो 308 थी, लेकिन अब कितना है कि 526 हो गई है। और एमपी में आपको जो है सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ टाइगर देखने को मिलेगा। सेकेंड है कि कंटिन्यू हो रहा है टाइगर ऑक्यूपाइड एरिया की जो लॉस है ना वो अभी भी कंटिन्यू है, यानी कि जो जहाँ पे टाइगर रह रहे हैं, जिस एरिया में टाइगर रह रहे हैं उस एरिया में अभी भी लॉस देखने को मिल रहा है। और एस्टिमेट लगाया जा रहा है कि जो ये चार साल में ना ट्वेंटी परसेंट तक जो टाइगर के रहने की जगह थी वो ख़त्म हो चुकी है। तो ये डिक्लाइन हो रही है, ये कम हो रही है। और थ्री आउट ऑफ इंडिया की जो फाइव टाइगर लैंडस्केप है उसमें से भी, यानी कि यहाँ पे शिवालिक, वेस्टर्न घाट और जो नॉर्थ ईस्टर्न इसमें आपका डिक्लाइन देखने को मिलेगा। वहीं सेंट्रल इंडिया और सुंदरबन की बात करें तो यहाँ पे इंक्रीज़ हुई है, यानी कि टाइगर के रहने की जगह टोटल फाइव जगह है। ये आप देख लीजिए, एक तो शिवालिक है, एक आपका वेस्टर्न घाट है, नॉर्थ ईस्ट है, सेंट्रल इंडिया है और सुंदरबन है। ये पाँच में से तीन जगह ऐसे हैं जहाँ पे जो टाइगर की रहने की जगह है वो ऑलमोस्ट ट्वेंटी परसेंट तक कम हुई है, लेकिन दो जगह ऐसी है सेंट्रल इंडिया और सुंदरबन जहाँ पे टाइगर की रहने की जगह जो है इंक्रीज़ हुई है। कोई भी टाइगर जो है ना बक्सा टाइगर रिजर्व जो कि यहाँ पे वेस्ट बंगाल में, दामफा मिजोरम में है और पलामू जो कि झारखंड में है, यहाँ पे आपका कोई भी टाइगर रिजर्व, कोई भी टाइगर दिखा नहीं गया है। यहाँ पे टाइगर रिजर्व तो है ही है, बक्सा टाइगर रिजर्व है, डम्फा है, पलामू है, लेकिन यहाँ पे कोई भी टाइगर है नहीं। तो ये अगेन वेरी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हो जाती है। अब देखते हैं रिपोर्ट में क्या टेक्नोलॉजीज़ हैं। सबसे पहला है कि मॉनिटरिंग सिस्टम जो आपका टाइगर है कि टाइगर टाइगर को मॉनिटर कैसे करते हैं, तो यहाँ पे एन टाइप्स है। इसके ऊपर जो है आपका क्वेश्चन पूछा गया था UPSC में I think 2017-18 में पूछी गई थी कि ये एम स्ट्राइप्स है क्या, किस चीज़ से रिलेटेड है। तो बहुत ही ईजी है, अगर आप लोग इसका फुल फॉर्म भी जानोगे तो आपको पता होगा। इसकी फुल फॉर्म है इंटेंसिव प्रोटेक्शन, सॉरी इसकी फुल फॉर्म नहीं है ये, यहाँ पे रखा गया है कि इंटेंसिव प्रोटेक्शन और इकोलॉजिकल स्टेटस के लिए यहाँ पे ये सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करते हैं। तो ये एक सॉफ्टवेयर बेस्ड मॉनिटरिंग सिस्टम है जो कि यहाँ पे इंडियन टाइगर रिजर्व में आपका जितना भी है हमारे कंट्री में उसमें ये लॉन्च किया गया था एम स्ट्राइप्स। तो मेजरली यहाँ पे टाइगर को काउंट कर, काउंट करने के लिए ही हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद है C A T R A T, ये है camera trap data repository and analysis tool, यानी कि यहाँ पे कैमरा के हिसाब से जो है ना रिकॉर्ड किया जाता है और डेटा को रखा जाता है और उसको एनालाइज किया जाता है। ये एक इमेज प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है जो कि यहाँ पे आपका फ़ोटो कैप्चर करके उसको ऑर्गेनाइज किया जाता है और जियो टैगिंग जो फोटो कैप्चर करके किया जाता है उसी को इस्तेमाल करते हैं। तो उससे पता चलता है कि नंबर ऑफ टाइगर कितने हैं। फिर यहाँ पे extract compare for tiger and hot spotter for leopards, यानी कि इंडिविजुअल आइडेंटिफिकेशन होती है, हर एक टाइगर का इंडिविजुअल आइडेंटिफिकेशन है, साथ ही लेपर्ड का भी जो कि यहाँ पे किया जाता है इस पैटर्न रिकॉग्निशन प्रोग्राम को इस्तेमाल करके। फिर है यहाँ पे S E C R, specially explicit capture recapture method है, जो कि यहाँ पे पॉपुलेशन डेंसिटी को कैमरा से ये ट्रैप किया जाता है और फिर इसको एस्टिमेट किया जाता है। तो ये सारी टेक्नोलॉजीज़ है जो कि इस तरीके के रिपोर्ट में इस्तेमाल हुई है। साथ ही यहाँ पे साइटोक्रोम बी मार्कर भी है, जहाँ पे कैमरा ट्रैपिंग जो है वो पॉसिबल नहीं हो पाता, यानी कि हर एक जगह जहाँ पे टाइगर रहते हैं ना, तो सारी जगह ऐसा नहीं है कि आप टाइगर का इमेज ले सको, वहाँ पे कैमरा रखा रख सको। तो कैमरा ट्रैपिंग जहाँ पे पॉसिबल नहीं है क्योंकि कम नंबर ऑफ टाइगर्स है और ड्रॉपिंग सैम्पल्स हैं, तो ड्रॉपिंग सैंपल से वहाँ पे कलेक्ट किया जाता है कि वहाँ पे मिनिमम नंबर ऑफ टाइगर कितने हैं और जेनेटिक एनालिसिस के थ्रू जो है वहाँ पे आपका एस्टिमेट किया जाता है। जीनोमिक डीएनए है जो कि एक्सट्रैक्ट किया जाता था, सैंपल्स को यहाँ पे स्क्रीन किया जाता था, जितने भी स्पेसिफिक आइडेंटिफिकेशंस हैं, और ये टाइगर स्पेसिफिक जो साइटोक्रोम बी मार्कर है ना, इसके हिसाब से आपका यहाँ पे इसको यूज़ करके यहाँ पे देखा जाता था। यानी कि ये जो साइटोक्रोम बी मार्कर है ये उस जगह पे इस्तेमाल होता है जहाँ पे आपका कैमरा के हिसाब से नंबर ऑफ़ टाइगर को काउंट नहीं कर सकते और उस जगह पे जहाँ पे नंबर ऑफ़ टाइगर कम है तो वहाँ पे इस मार्कर के हिसाब से जो है टाइगर को देखा जाता था।
नेक्स्ट है यहाँ पे मैक्सिमम इंट्रॉफी मॉडल है, यानी कि कुछ नॉर्थ ईस्ट की स्टेट है और लॉजिकल कंसर्न है जहाँ पे मैक्सिम जो है इस तरह इस्तेमाल किया जाता था और ये बेस्ट है आपके फ़ोटो टेकन में, यानी कि स्मॉल इंटेंसिवली जो सर्च्ड एरिया है, छोटे छोटे एरिया है जहाँ पे टाइगर रहते हैं, तो उनका यहाँ पे फ़ोटो लेकर जो है ना उसको यहाँ पे देखा जाता था कि कितने नंबर ऑफ टाइगर्स है। तो ये सारी टेक्नोलॉजीज़ इंक्लूड है, बहुत सारी टेक्नोलॉजीज़ है और इस बार तो बहुत अच्छा माना जा रहा है 2018 की जो आपकी ये टाइगर सेंसस है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा अप्रोप्रिएट माना जा रहा है क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है और साथ ही साथ जो नंबर ऑफ टाइगर्स है वो इंक्रीज़ हुए हैं, तो इस समय माना जा रहा है कि ये, ये नंबर ना कहीं ना कहीं अप्रोप्रिएट भी है। अब टाइगर कंजर्वेशन एफर्ट्स देखते हैं कि किस तरीके से हमारे यहाँ अगर चार साल में इतना huge amount of biggest increase हुई है तो कहीं ना कहीं हमारे कंट्री की एक अच्छी कंजर्वेशन एफर्ट्स है जिसके कारण ये काम हुआ है। तो सबसे पहला है कि हमारे यहाँ प्रोजेक्ट टाइगर है। गवर्नमेंट जो है इस तरीके की प्रोजेक्ट टाइगर को 1973 में ही लॉन्च की थी। ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। दो तरीके की स्कीम होती है, सेंट्रली और सेंटर्ड। सेंटर्ड कहने का मतलब है कि जो स्कीम आपकी centred sponsored scheme, centred scheme होती है, यानी कि 100% फंड जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है। लेकिन ये क्या है कि सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, यानी कि यहाँ पे आपकी सेंटर जो है वो स्पॉन्सर कर रही है, यहाँ पे आपकी कुछ परसेंट जो है फंड वो सेंटर प्रोवाइड करेगी और कुछ परसेंट जो फंड है वो यहाँ पे स्टेट प्रोवाइड करेगी। और ये इन सीटू कंजर्वेशन के लिए जो कि वाइल्ड टाइगर के लिए है और ये डेजिग्नेटेड है आपका स्पेशली किसके लिए, तो टाइगर रिजर्व्स के लिए। फिर हमारे यहाँ नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी है। ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है जिसको स्टैब्लिश किया गया है आपका मिनिस्ट्री ऑफ Environment फॉरेस्ट और क्लाइमेट चेंज के अंदर, ये मिनिस्ट्री के अंदर ये काम करती है 2006 में। और इसको जो यहाँ पे आपका स्टैट्यूटरी स्टेटस दिया गया है वो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के तहत दिया गया है। आज के डेट में ये इंप्लीमेंट करती है मेजर यहाँ पे टाइगर कंजर्वेशन इनिशिएटिव, जैसे कि ये टाइगर प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट कंजर्वेशन प्लान है, तो ये सारा काम जो है ना इसी यहाँ पे ये अथॉरिटी के अंदर ही होती है। तो ये दोनों है। अब देखते हैं कि ग्लोबल कंजर्वेशन एफर्ट्स क्या क्या है, यानी कि ग्लोबल लेवल पे ऐसा क्या काम कर किया जा रहा है जिससे कि जो नंबर ऑफ टाइगर है वो पूरे ऑल ओवर द वर्ल्ड में ये बढ़ते जा रही है। तो फर्स्ट है कि ग्लोबल टाइगर इनिशिएटिव है, ये आपका 2008 में लॉन्च किया गया था। ग्लोबल अलायंस है, यहाँ पे आपके ग्लोबल लेवल के जितने भी कंट्रीज़ के गवर्नमेंट है वो साथ आते हैं। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, सिविल सोसाइटी है, कंजर्वेशन एंड साइंटिफिक कम्युनिटीज़ है, प्राइवेट सेक्टर्स भी है, जिनका काम है कि एक साथ मिलकर काम करना है। और जितने भी वाइल्ड टाइगर्स हैं जो एक्सटिंक्ट होने वाले हैं, जिनकी नंबर ऑफ पॉपुलेशन और उनका जो प्रजाति जाति है सब विलुप्त होने वाला है, उसको सेव करना है। 2013 में ये स्कोप और ज़्यादा बढ़ाया गया और इसमें स्नो लेपर्ड को भी इंक्लूड किया गया। सेकंड है यहाँ पे सेंट पीटर्सबर्ग टाइगर समिट जो कि रशिया में 2010 में हुई है। सारे 13 टाइगर रेंज कंट्रीज जो है वो एक साथ आए फर्स्ट टाइम और यहाँ पे कमिटमेंट है कि जो नंबर ऑफ टाइगर है उसको 2022 तक डबल करना है। फिर यहाँ पे थर्ड है ग्लोबल टाइगर रिकवरी प्रोग्राम। तो यहाँ पे क्या है ना कि टाइगर रेंज जो कंट्री है, यानी कि यहाँ पे टोटल हमारे पूरे वर्ल्ड में आप देखोगे तो थर्टीन टाइगर रेंज कंट्री है। अब आपको कमेंट बॉक्स में बतानी है कि कौन कौन सी यहाँ पे थर्टीन कंट्री है जिसमें कि टाइगर पाई जाती है। तो यहाँ पे जो टाइगर रेंज कंट्री है वो यहाँ पे एम्पावर किया जाएगा उनको कि जो भी इंटायर स्पेक्ट्रम है, यानी कि टाइगर के रहने की जगह ख़त्म हो रहा है, उनको किसी भी तरीके का पोचिंग, हंटिंग, ये सारी चीज़ों से थ्रेट है, डोमेस्टिक, साथ ही साथ यहाँ पे ट्रांस बाउंड्री अगर किसी भी तरीके का प्रॉब्लम है तो उसको एड्रेस किया जाएगा, साथ ही एक साथ काम किया जाएगा जिससे कि फिनेंशियल सस्टेनेबिलिटी यहाँ पर आपका बढ़ेगा और वो भी इंटीग्रेशन और कंजर्वेशन ऑब्जेक्टिव से। उसके बाद ग्लोबल टाइगर फोरम भी है, ये सिर्फ only inter governmental international body है जो कि यहाँ पे मेंबर्स के द्वारा जितनी भी चाहती है कंट्रीज़, अगर वो चाहती है अपने कंट्रीज़ कि अपने यहाँ जितनी भी टाइगर है उसको वो सेव करे तो वो यहाँ पे इसका पार्ट बन सकती है। टी एक्स टू है, इसका गोल है कि यहाँ पे नंबर ऑफ जो वाइल्ड टाइगर्स है जोग्राफिकल एरिया में उसको डबल करना है। और डब्ल्यू डब्ल्यू एफ जो है वो यहाँ पे इस प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट करी है, वो भी थर्टीन टाइगर रेंज कंट्रीज़ में। कंजर्वेशन एस टाइगर स्टैंडर्ड है और ये एक तरीके का सेट ऑफ क्राइटेरिया है जो कि टाइगर की जो भी साइट्स है ना उसको अलाउ करती है कि वो चेक करे अगर मैनेजमेंट जो है वो सक्सेसफुल यहाँ पे टाइगर कंजर्वेशन कर रहे हैं तो नहीं। तो ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट है टी एक्स टू प्रोग्राम का। तो ये सारी चीज़ें ग्लोबल लेवल पे आप लोग समझ गए, एक एक हल्का फुल्का आप लोग को ध्यान होना चाहिए। तो यहाँ पे जो नेक्स्ट है रिलेटेड इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं। तो सबसे पहला है कि इंडियन टाइगर और रॉयल बंगाल टाइगर, ये सबसे फेमस टाइगर हैं और इसको हम लोग पैंथेरा टिग्रीज भी कहते हैं। ये जो टाइगर की स्पीसीज़ है ये इंडिया की है और लार्जेस्ट पॉपुलेशन आप बंगाल टाइगर का देखोगे तो इंडिया में ही है, लेकिन कुछ जो स्मॉलर ग्रुप है वो दूसरे कंट्रीज़ में भी पाया जाता है, जैसे हमारे नेबरिंग कंट्रीज़ में जैसे नेपाल, भूटान और बांग्लादेश में, और ये हमारे चाइना और बुर्मा वाले रीजन में भी पाया जाता है। तो यहाँ से पांच तो आपको ऐसे ही पता चल गया <laughs> थर्टीन कंट्रीज़ जो मैं पूछ रही थी, तो बंगाल, नेपाल, भूटान, चाइना और बुर्मा। हालांकि ये बेसिकली रॉयल टाइगर टाइगर के लिए है, लेकिन यहाँ पे तो टाइगर पाए जाते हैं, तो ये पांच कंट्री हो गए। इंडिया में आप देखोगे कि एट्टी परसेंट तक ग्लोबल जो टाइगर पॉपुलेशन है उसका यहाँ पे होम है, यानी कि सबसे ज़्यादा टाइगर हमारे यहाँ है। बंगाल टाइगर टाइगर की हैबिटाट अगर देखें तो ये ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है, मार्शेज है और टॉल ग्रासेस है, तो इस जगह पे रहती है। टाइगर का आप देखोगे तो ये अम्ब्रेला स्पीसीज़ है, इसको यानी कि ये अगर हम लोग इसको सेव करते हैं, everything beneath their ecological umbrella, everything connected to them, यानी कि ये एक, एक अम्ब्रेला इसकी स्पेसीज कहने का मतलब है कि ये तो इसको अगर आप लोग स्पेसीज को अगर आप लोग सेव करते हो, कंजर्व करते हो, तो इससे रिलेटेड काफ़ी चीज़ें आपका जो है ऑटोमेटिक सेव हो जाएगा। कंजर्वेशन स्टेटस देख लेते हैं आई यू सी एन की रेड लिस्ट में, तो ये इंडेंजर्ड है। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के तहत देखें तो इसको स्केड्यूल वन में रखा गया है और साइट्स की अगर देखें तो अपेंडिक्स वन में है, यानी कि यहाँ पे अगर स्केड्यूल वन में है आपकी वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, तो इसमें कहा जाता है कि एक्सटेंसिव प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना है और साइट्स के अपेंडिक्स वन में है, यानी कि यहाँ पे जो ट्रेड करने से, क्योंकि बेसिकली यहाँ पे साइट्स है क्या, यहाँ पे आपका कंजर्व करती है ट्रेड करने से, जो भी इंडेंजर्ड स्पेसीज है ना उनके ट्रेड को यहाँ पे रोका नहीं जाता, उनके ट्रेड को यहाँ पे इस तरीके से किया जाता है जिससे कि उनके नंबर ऑफ पॉपुलेशन को कहीं से भी आपका हर्ट ना हो। तो यहाँ पे ट्रेड करने से जो है ना, यहाँ पे पहले देखा जाता है कि यहाँ पे जो भी कंट्रीज़ इनको ट्रेड कर रही है तो क्या उनसे इनकी कंजर्वेशन एफर्ट्स में कोई इम्पैक्ट होगा या फिर इनके नंबर ऑफ टाइगर्स में कोई गलत इम्पैक्ट होगा कि नहीं होगा। तो यहाँ पे हाईली प्रोटेक्शन दिया जाता है स्केड्यूल वन और अपेंडिक्स वन में है। थ्रेट अगर हम लोग टाइगर देखें इंडिया में किस तरीके का इनको डर है, किस तरीके का इनको प्रॉब्लम है, सबसे पहले इनके जो रहने का जगह है ना वो ख़त्म हो रहा है। अब रहने का जगह ख़त्म कैसे हो रहा है, तो आपको पता है कि डेवलपमेंट हो रही है, हर लोगों को यहाँ पे चुल मचा हुआ है कि अच्छे से इंफ्रास्ट्रक्चर बनानी है, रोड बनानी है, साथ ही ट्रांसपोर्ट सिस्टम को अच्छा करना है, डैम बनाना है, बहुत ही अच्छी अच्छी चीज़ बनानी है। तो उसके चक्कर में क्या हो रहा है कि डेवलपमेंट प्रोसेस के कारण क्या हो रहा है कि टाइगर के रहने का जगह यहाँ पर ख़त्म हो रहा है, पोचिंग हो रही है, वाइल्ड लाइफ क्राइम हो रहा है, इंसिडेंट बढ़ते जा रहे हैं। सबसे बढ़िया तो यहाँ पे मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट है जो कि बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रहा है, क्योंकि आप लोग देखोगे कि जो एरिया है नेशनल पार्क का, टाइगर रिजर्व्स का, ये धीरे धीरे कम होते जा रहा है। अब कम होते जा रहा है तो टाइगर को तो भाई उसको चलने के लिए रास्ता चाहिए, उनको उसको घूमने फिरने के लिए थोड़ा जगह चाहिए। एक ही जगह बांध के रखो तो कैसा होगा, हम लोग जैसे इंसान है अभी लॉकडाउन में घर में बैठे हुए तो कैसा लग रहा है, पागल जैसा लग रहा है ना। तो उसी तरीके से टाइगर भी है, उसको रोम कर, उसको घूमने फिरने के लिए थोड़ा कॉरिडोर वगैरह होना चाहिए, वैसे भी जानवर लोग के लिए होते ही है। तो उसके लिए जो नेशनल नेशनल पार्क होते हैं, टाइगर रिजर्व्स होता है, तो उसमें क्या है ना कि टाइगर आराम से जो है अच्छे खासे एरिया में वो लोग घूमते भी है। अब उनका जो जगह है वो इंक्रोच किया जा रहा है, डेवलपमेंट करने के लिए इंक्रोच किया जा रहा है, तो वो घूम नहीं पा रहे। और टाइगर क्या हो रहा है कि इस तरीके के टाइगर रिजर्व से बाहर निकल के जो है ना वो कॉलोनीज़ में पहुँच रहे हैं, जहाँ लोग रहते हैं तो कॉलोनीज़ में पहुँचते हैं। और वहाँ पर क्या होता है कि अल्टीमेटली अगर इस तरीके का टाइगर पाया जाता है तो या तो टाइगर लोगों की जान लेता है या तो लोग टाइगर की जान लेते हैं। मेजोरिटी तो होता है कि टाइगर ही लोगों लोग, लोगों की जान ले लेता है। तो इस तरीके का कॉन्फ्लिक्ट बहुत बढ़ते जा रहा है। अब टाइगर कॉरिडोर हमारे कंट्री में देखते हैं, अभी तो मैं यही बात कर रही थी, अब यही आ गया। जो नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी है ये काम करती है wild life institute of India के साथ कोलैबोरेट करके, और एक डॉक्यूमेंट को भी पब्लिश करी थी जिसका टाइटल है connecting tiger population for longer term conservation, जो कि यहाँ पे आप लोग देखोगे कि थर्टी टू मेजर जो कॉरिडोर है ना हमारे कंट्री में उसको मैप किया गया। टाइगर कॉरिडोर, कॉरिडोर मतलब कि आपके घर में भी कॉरिडोर होता होगा ना, जिसमें आप लोग थोड़ा बहुत चल लेते होंगे, जिसको गैलरी भी कहते हो आप लोग। तो इस इस तरीके का कॉरिडोर जो है चलने के लिए टाइगर के लिए भी है। तो ये एक तरीके का कॉरिडोर है जो कि आपका लैंड लिंकिंग टाइगर हैबिटाट है। यहाँ पे टाइगर के मूवमेंट के लिए, इसके प्रे के लिए और अदर वाइल्ड लाइफ के मूवमेंट के लिए बनाया जाता है। इसकी जो मैनेजमेंट इंटरवेंशन है ये आपका ऑपरेशन में लाया जाता है टाइगर कंजर्वेशन प्लान के थ्रू, और इसको मैंडेट किया गया है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन 1972 के सेक्शन 38 वी के द्वारा। ठीक है, थर्टी एट फाइव है आप रख लो। डिमार्केट किया जाता है ये सारे कॉरिडोर को कि यहाँ पे इतना इतना कॉरिडोर बनेगा। तो कंट्री को चार लैंडस्केप में डिवाइड किया गया है। सबसे पहला है कि शिवालिक हिल्स और गैंगेटिक प्लेन जो हमारे नॉर्दर्न प्लेन है, तो यहाँ पे तीन कॉरिडोर बनाने की बात की गई है। वन सेकेंड, हम्म, ये वाला जो है आपका गैंगेटिक प्लेन और शिवालिक हिल, तो यहाँ पे आपका तीन कॉरिडोर बनेगा। फिर है सेंट्रल इंडिया, तो सेंट्रल इंडिया में आपका यहाँ पे सेंट्रल इंडिया और जो वेस्टर्न घाट है ये दोनों को मिला के इलेवन कॉरिडोर बनेगा। और यहाँ पे सॉरी ईस्टर्न घाट, वेस्टर्न घाट में यहाँ पे आपका एट कॉरिडोर बनेगा और जो नॉर्थ ईस्ट वाला रीजन है यहाँ पे टेन कॉरिडोर बनेगा। तो इस तरीके का चार आपका रखा गया, इलेवन यहाँ पे हो गया, टेन यहाँ पे हो गया, थ्री यहाँ पे हो गया और एट यहाँ पे हो गया।
तो टोटल यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि three corridor, eleven corridor, eight corridor, ten corridor. तो यहाँ पे ten ten twenty, twenty nine, thirty two, thirty two corridor जो है आपका टोटल बनाने की बात की जा रही है। तो ये तो बात हो गई। चलिए पूरा टाइगर रिजर्व इस रिपोर्ट के बारे में देख लीजिए। एक एक चीज़ आप लोग रिपोर्ट के बारे में ध्यान रखिएगा। टाइगर की जितनी भी आपकी बेसिक फैक्ट्स एंड फिगर्स है वो ध्यान रखिएगा, क्योंकि पूछ लिया जाएगा कि टाइगर की जो यहाँ पे आपका आई यू सी एन में जो आपका कैटेगरी है वो क्रिटिकली इंडेंजर्ड है या फिर आपका वल्नरेबल है, तो फिर आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे। इसमें आप लोग तो तुक्का नहीं लगा सकते, एलिमिनेशन मेथड भी काम नहीं आएगा, सब फेल हो जाता है, क्योंकि फैक्ट्स में आपको रटनी होती है कोई चीज़ें, सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए फैक्ट्स में, तभी आप लोग वो क्वेश्चन को जो है ना सॉल्व कर पाओगे। अब आते हैं टाइगर रिजर्व्स इन न्यूज़। तो कौन कौन से टाइगर रिजर्व्स न्यूज़ में थे उसको हम लोग देखेंगे, साथ ही मैप भी स्टडी कर लेंगे यहाँ पे। तो सबसे पहले अमराबाद टाइगर रिजर्व जो कि तेलंगाना की है। अब रिसेंटली यहाँ पे क्या है ना कि सेंटर्स जो है उनको यहाँ पे ग्रांट दिया गया इन प्रिंसिपल क्लियरेंस, वो भी यूरेनियम के एक्सप्लोरेशंस जो कि अमराबाद टाइगर रिजर्व्स में हो रही थी। तो ये आप देखोगे कि नल्लामला हिल जो है यहाँ पे आपका ये सिचुएटेड है और ये आपका महबूब नगर और नालकोंडा डिस्ट्रिक्ट जो तेलंगाना में है उसमें आपका ये आप ये अमराबाद टाइगर रिजर्व देखने को मिलेगा। ये जो एरिया है ये आपका नल्ला वगू और दिंदी रिवर्स जहाँ पे मर्ज करती है वहाँ पे पाया जाता है और साथ ही साथ यहाँ पे एक मेजर ट्रिब्यूटरी और कैचमेंट ऑफ कृष्णा रिवर यहाँ पे फॉर्म होता है। तो ये सारी बातें याद रखना, एक तो कृष्णा रिवर हो गई, उसके बाद आपका नल्ला मल्ला हिल भी याद हो गया। ये सेकंड आपका लार्जेस्ट टाइगर रिजर्व है और सबसे बड़ी टाइगर रिजर्व हमारे कंट्री में कौन है, तो आंध्र प्रदेश की है जो कि नागार्जुन नागार्जुन सागर श्रीशैलम टाइगर रिजर्व है। तो ये फर्स्ट नंबर की है और सेकंड नंबर की आपकी अमराबाद है जो कि तेलंगाना की है। अब ये आंध्र प्रदेश से ही तेलंगाना निकली थी, वो भी 2014 से। तो बात तो एक ही हो गया ना कि दोनों जो है एक ही कंट्री, एक ही स्टेट में जो है दोनों आपकी बड़ी बड़ी टाइगर रिजर्व है। लेकिन फिर भी ध्यान रखना है क्योंकि आंध्र प्रदेश ही इसके डैडी हो गए ना, इससे छोटा बच्चा निकल के निकला है बाहर तेलंगाना कि ये जिद कर रहा था नहीं मुझे बाहर जाना है, तो वो तो बच्चा ही है, तो वो सेकंड नंबर पे है, डैडी फर्स्ट नंबर पे है। इन 2017 आप याद रखो कि इंडेंजर्ड स्पेसीज जो है मूस डियर की वो री इंट्रोड्यूस की गई थी यहाँ पे, यानी कि अमराबाद में। तो ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि मूस डियर कहाँ पाया जाता है, ये भी पूछ लिया जाएगा, तो अमराबाद में है, ये ध्यान रखना है। ट्राइब्स आप लोग देख लो कि अमराबाद जो है यहाँ पे छेंचू ट्राइब्स है, एक स्केड्यूल ट्राइब है। ये छेंचूज हमेशा अपने न्यूज़ में ही रहती है, तो छेंचूज ट्राइब भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ट्राइब के अकॉर्डिंग भी मैच करने के लिए भी आ सकता है और साथ ही साथ इस तरीके से आपका टाइगर रिजर्व से भी मैच करने के लिए आ सकता है। आर्कोलॉजिकल आस्पेक्ट अगर देखें तो इसमें क्या है कि ये आपका जो है बर्बाद हुआ था, क्या हुआ था, एंशिएंट नागार्जुन विश्वविद्यालय जो कि यहाँ पे great Buddhist scholar Nagarjuna Sagar के द्वारा चलाया जा रहा था 150 एडी में। तो इतनी जो फैक्ट्स फिगर है उसको ध्यान रखना है। तो अमराबाद भी हम लोग देखेंगे, इसके साथ साथ एक और है इंटरेस्टिंग पखुई टाइगर रिजर्व्स, इसको पक्के टाइगर रिजर्व्स भी कहते हैं। तो एक टाइगर रिजर्व्स का ना दो तीन नाम भी है, यही सबसे बड़ी ना मुसीबत मुझे लगती है और सबको लगती होगी, क्योंकि वहाँ के जो है उसको पेट नेम से भी बुलाएंगे, हम लोग जो है उनके होली नेम से बुलाते हैं, और कुछ अगर वहाँ पे कुछ और अच्छा नया हो जाता है, वहाँ के कोई और चीफ मिनिस्टर बनते हैं तो वो किसी के याद में उसका नाम बदल देते हैं। तो ठीक है भाई, आप लोग इतना नाम बदलते हो, आप लोग इतना प्यार करते हो टाइगर रिजर्व से, लेकिन प्रॉब्लम तो स्टूडेंट को होती है ना, जिनको यहाँ रट्टा मारना पड़ता है। अब पखुई हो गई, पक्के हो गए, ठीक है, इससे भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछा गया था कि ये कहाँ पे है, डायरेक्टली पूछा गया था कि ये पखुई टाइगर रिजर्व आपका कहाँ पाया जाता है, तो ये अरुणाचल प्रदेश है। बहुत बढ़िया। अरुणाचल प्रदेश गवर्नमेंट की अगर बात करें तो वो यहाँ पे प्लान कर रहे हैं ना कि एक हाईवे बनाएंगे। अब हाईवे बनाएंगे और ये ईस्ट वेस्ट इंडस्ट्रियल कॉरिडोर इसका नाम रखेंगे, जिसमें 40 किलोमीटर यहाँ पे आपका स्ट्रेच होगा और ये कोर एरिया है, यानी कि यहाँ पे पक्के टाइगर रिजर्व से ये होके गुजरेगा। अब यहाँ पे पक्के टाइगर रिजर्व के बारे में आपका न्यूज़ में आ ही चुका है, फिर तो देख ही लेते हैं। ये जो पक्के टाइगर रिजर्व है यहाँ पे आपका बरेली कामांग रिवर से ये बाउंडेड है, वो भी वेस्ट में और नॉर्थ में ये, और ये पक्की रिवर भी है, यानी कि पक्की रिवर जो कि ईस्ट में है ना, ईस्ट में है, उसी के नाम पे ये रखा गया टाइगर रिजर्व। जो हैबिटाट टाइप्स आप देखोगे तो ये लो लैंड सेमी एवरग्रीन है, एवरग्रीन फॉरेस्ट है और eastern Himalaya broad leaf forest है। तो ये तो इसकी बेसिक फैक्ट्स एंड फिगर हो गई जो कि ध्यान रखना होगा। अब रिलेटेड इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं। नेशनल हाईवे 44 है, नेशनल हाईवे 6 है। इंडिया की लॉन्गेस्ट जो हाईवे हाईवे है वो श्रीनगर से कन्याकुमारी है और ये कौन सी है, नेशनल हाईवे 44 है, जो कि यहाँ पे वाइल्ड लाइफ कॉरिडोर को किसको किसको कट करती है, तो कान्हा नेशनल पार्क है, सतपुरा है, पेंच है, बांधवगढ़ है, पन्ना टाइगर रिजर्व है और at least four other protected area है जिसको ये कट करते हुए गुजरती है। वेरी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन इस तरीके से भी पूछा जा सकता है। अब यहाँ पे नेशनल हाईवे सिक्स की बात करूँ तो ये इंडिया की सेकेंड लॉन्गेस्ट आपका हाईवे है, वो भी सूरत से लेकर आपका कोलकाता है। और ये किससे किससे किस कॉरिडोर से पास हो रहा है, तो ये मेलघाट है, बोर है, नागजीरा है, सिमलीपाल टाइगर रिजर्व है, even seven other national park और सेंचुरी भी है। तो ये भी इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है ना कि कौन कौन सी नेशनल हाईवे है, तो नेशनल हाईवे कौन कौन से टाइगर रिजर्व से पास हो रही है, क्योंकि हर एक साल आपको देखने को मिलेगा कि UPSC या तो national park, biosphere reserve, wetland या फिर टाइगर रिजर्व, इन सब के बारे में ज़रूर पूछते हैं। और है ही क्या ENVIRONMENT में हमारी बेसिक चीज़ है कि नहीं, तो ENVIRONMENT से ऐसे भी बहुत सारा क्वेश्चंस आता है। और आप लोग जो पूछते हो ना कि ma'am P T three sixty five से कितने क्वेश्चंस आते हैं प्लीज़ बता दीजिए, तो लास्ट ईयर भी मैं एनालिसिस करी थी, तो PT 365 को अगर आप लोग ढंग से पढ़ रहे हो ना तो 30 से 35 क्वेश्चन ना कहीं नहीं जाने वाले। 30 से 35 क्वेश्चन मैं बता रही हूँ, क्योंकि इसमें आप लोग देख लो ये स्टैटिक पोर्शन भी होता है, करंट पोर्शन भी होता है। PT 365 में और vision IAS के मैगजीन में सबसे अच्छी बात क्या होती है ना कि कोई भी टॉपिक अगर टॉपिक अगर आपकी न्यूज़ में है तो वो CURRENT AFFAIRS है, उसकी जो बैकग्राउंड में जाकर आपको स्टैटिक पढ़नी होती है वो ये लोग बॉक्स बना के सारी information facts and figures include कर देते हैं। इसलिए मैं आप लोग को रिकमेंड करती हूँ कि vision IAS की मैगजीन जो है आप लोग यहाँ पे फॉलो करो। अब मैं कोई स्पॉन्सर नहीं कर रही, ठीक है। <laughs> आप लोग कहते हो कि मैम आप स्पॉन्सर करते हो, मैं स्पॉन्सर नहीं करती, मेरा vision IAS से कोई लेना देना नहीं है। आप लोग के लिए जो मटेरियल अच्छी होती है मैं वो पर्सनली आप लोग को रिकमेंड करती हूँ, दैट्स इट, ठीक है।
तो यहाँ पे 30 से 35 क्वेश्चन तो कहीं नहीं जाने वाले, मैं सारे सब्जेक्ट की मिला के बोल रही हूँ, Environment की ही नहीं। तो 30 से पैंतीस क्वेश्चन भी ना बहुत बड़ी बात होती है। अगर इस तरीके से आप लोग ढंग से अगर छः सात ये आपकी पीडीएफ है, इसको अगर आप लोग छः सात पीडीएफ को छः सात बार भी पढ़ जाओ ना तो मोर देन इनफ है, बहुत ही अच्छा आप लोगों को फ़ायदा होने वाला है। लास्ट टाइम भी मैं एनालिसिस करी थी, उसकी भी वीडियो है मेरे चैनल पे, इस बार भी मैं ज़रूर एनालिसिस करूँगी और आप लोग को बताऊँगी बाकायदा सबूत के साथ कि देखिए इस तरीके के यहाँ से क्वेश्चन आया, यहाँ से क्वेश्चन आया, तो तैयार रहिएगा आप लोग भी, ठीक है। तो ध्यान से इस लोग को इसको ज़रूर पढ़ा कीजिए। अब आइए हम लोग मैप में थोड़ा सा स्टडी कर लेते हैं टाइगर रिजर्व्स को लेके। ये मैप मैं आप लोग के साथ टेलीग्राम पे ज़रूर इसको मैं अपलोड कर दूंगी, आप लोग ज़रूर देखते रहिएगा। यहाँ पे देखिए, पहले हम लोग बात कर रहे थे अमराबाद, तो अमराबाद जो है ये हमारी आंध्र प्रदेश है, इसी से निकला है ये इसका बेटा जो कि है तेलंगाना। तो अमराबाद भी आप लोग देखोगे कि हालांकि इसको कहा जाता है कि ये तेलंगाना में है और है भी तेलंगाना में, लेकिन ये थोड़ा बहुत बॉर्डर में है, तो दोनों के आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के बीच में बॉर्डर में है, ठीक है। अब यहाँ पे नागार्जुन सागर सेलम, ये जो श्री सेलम है वो यहाँ पे दिया नहीं गया है, लेकिन ये आंध्र प्रदेश में, ये भी आप लोग ध्यान रखिएगा। एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है ना कि मुझे इस मैप में प्रॉब्लम है कि यहाँ पे ये आंध्र प्रदेश में है, लेकिन इस मैप में कहाँ लोकेट किया गया है, ये देखिए नागार्जुन सागर श्री सेलम है, ये महाराष्ट्र वाले रीजन में दिखाया जाता है, पता नहीं क्यों ऐसी मैप में ये दिखाई जाती है। मैं एक और मैप भी सर्च करी थी, उसमें भी मुझे यही कन्फ्यूज़न था, लेकिन है ये आंध्र प्रदेश में, मैं फिर इसको गूगल करी तो उसमें भी मुझे यही दिखा। तो अगर इसमें कुछ और भी लोचा है, मैं अगर गल, इसको गलत पढ़ बता रही हूँ आप लोगों को, तो प्लीज़ अगर किसी को भी सही पता है कि ये सच में आंध्र प्रदेश में है या नहीं, या फिर सच में महाराष्ट्र में है, या फिर ये मैप में आपका गलत शो कर रहा है, तो please let me know in the comment section, ताकि और भी सारे बच्चों को पता चले। मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो गई हूँ, और क्योंकि मुझे इतना पता है कि ये आंध्र प्रदेश में मैंने पढ़ रखा है इसे, और साथ ही साथ मैं गूगल करी तो मुझे आंध्र प्रदेश दिखा, लेकिन ये जो इमेजेस है ना मैप वाली, मैप में मुझे ये गलत दिख रहा है। ये कहाँ दिख रहा है, ये महाराष्ट्र में यहाँ पे दिख रहा है। तो प्लीज़ इसको आप लोग भी थोड़ा सर्च करके मुझे हेल्प कर दीजिए थोड़ा, और पर्टिकुलरली सबके लिए जो भी कमेंट बॉक्स कमेंट बॉक्स को रीड करते हैं। फिर मैं नेक्स्ट लेसन में इसको आपको क्लियर कर दूंगी अगर मुझे कुछ इसमें गलत लगा, ठीक है। सेकंड हम लोग देख रहे थे पक्के पखुई, तो पक्के पखुई आ जाइए यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश में, यहाँ पे है आपको देखने को मिलेगा, बॉर्डर है इंडिया पाकिस्तान, इंडिया पाकिस्तान, ये ना कभी जाएगा ही नहीं इंडिया पाकिस्तान दिमाग से। मुझे तो लगता है कि नींद में भी, बेहोशी में भी मैं यही इंडिया पाकिस्तान ही करते रहूँगी। कोई ना, ये अरुणाचल प्रदेश और आसाम वाले बॉर्डर में आपको देखने को मिलेगा, ये है पखुई। देखिए लोकेशन देखते रहिए क्योंकि बहुत ही ज़्यादा एक कहते हैं ना डेंजरस क्वेश्चन, हार्ट अटैक देने वाला क्वेश्चन जो है ये पूछा जाता है। लास्ट ईयर आपको याद है क्या पूछा गया था, यहाँ पे कुछ पूछा गया था ना कि कौन सी ऐसी यहाँ पे आपका नेशनल पार्क है जिसके अंदर और कौन-कौन से एरिया, बायोस्फीयर रिजर्व है जिसके अंदर कौन-कौन से और भी एरिया आते हैं, तो कोई यहाँ का ही था, मैं भूल रही हूँ। तो वो भी हार्ट अटैक टाइप का क्वेश्चन था, था तो बहुत ईजी, अगर आप लोग ने ध्यान से पढ़ी होगी तो बहुत अच्छी थी, अदरवाइज़ वो हार्ट अटैक देने के अलावा और कुछ नहीं आता है। तो देख सकते हैं, इसको मैं आपको शेयर कर दूँगी, यहाँ पढ़ाने बैठी तो हो गया फिर आपका टाइम, फिर मैं खा जाऊँगी, ठीक है। चलिए इसको आप लोग देख लीजिएगा। तो दो को दिखाना था, दोनों मैंने दिखा दी। अब आती हूँ नेक्स्ट आर्टिकल पे।
चलिए जल्दी से एक और आर्टिकल देख लेते हैं स्नो लेपर्ड के बारे में। तो न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि रिसेंटली यूनियन ENVIRONMENT मिनिस्ट्री जो है वो यहाँ पे snow leopard population assessment in India ये आपका एक रिलीज़ किया गया है और ये फोर्थ स्टीयरिंग कमेटी है जो कि यहाँ पे ग्लोबल स्नो लेपर्ड और इकोसिस्टम प्रोग्राम जो है इसके तहत इसमें देखा जाता है कि स्नो लेपर्ड की कितना ज़्यादा पॉपुलेशन है। अब इस प्रोग्राम के बारे में पहले देखते हैं, global snow leopard and ecosystem programme. तो ऐसा नहीं है कि हम लोग इंडिया में ही पगलाए हुए हैं कि कितना ज़्यादा ग्लोबल कितना ज़्यादा स्नो लेपर्ड है, ये पूरे ग्लोबल आपका चल रहा है कि स्नो लेपर्ड को भी देख लेते हैं कि कितना ज़्यादा है, ठीक है। ये इंटर गवर्नमेंटल अलायंस है, इसमें ट्वेल्व आपको स्नो लेपर्ड रेंज कंट्री देखने को मिलेगी। टाइगर में कितनी थी? थर्टीन है, थर्टीन कंट्रीज़ में टाइगर पाई जाती है, लेकिन स्नो लेपर्ड हमारी ट्वेल्व कंट्रीज़ में है। और G S L E P की बात करूँ तो ये रेंज वाइड एफर्ट है जो कि रेंज कंट्री को यहाँ पे यूनाइट करती है। रेंज कंट्री की जितनी भी गवर्नमेंट है, नॉन गवर्नमेंट है, इंटर गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, लोकल कम्युनिटीज़ है, प्राइवेट सेक्टर है, इन सबको यहाँ पे यूनाइट किया जाता है। स्नो लेपर्ड आप कंट्रीज़ की बात कर लेती हूँ, नहीं तो अभी मैं पूछ सोच रही थी कि पूछूँगी। तो India, Nepal, Bhutan, China, Mongolia, Russia, Pakistan, Afghanistan, Kyrgyzstan, Kazakhstan, Tajikistan, Uzbekistan, ऐसे तो याद होने से आप दो चार बार ज़रूर पढ़ लीजिएगा। अब आते हैं इंडिया में देख लेते हैं क्योंकि मेन तो यही है हमारे लिए। अब ये जो है snow leopard population estimation in India, ये आपका प्रिपेयर किया जाता है wild life institute of India, nature conservation foundation, G S L E P committee, global tiger initiative council, world wide fund है जो नेचर के लिए, world wide fund for nature, world bank है, ग्लोबल टाइगर फोरम है और यहाँ पे वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन ट्रस्ट है। मुझे तो लगता है कोई नहीं छूटा, सब जितने भी वाइल्ड लाइफ और ENVIRONMENT से रिलेटेड जितने ऑर्गेनाइजेशन है ना, सब इसमें कूद गए हैं स्नो लेपर्ड का यहाँ पे नंबर को एस्टिमेट करने के लिए। नेशनल लेवल अगर नेशनल लेवल अगर एस्टिमेशन प्रोसेस देखूं तो ये टाइगर के लिए किया जाता है, राइनोस के लिए और एलिफेंट के लिए। साथ ही इस प्रोटोकॉल में आप देखोगे तो अब ये किया जाएगा लियो स्नो लेपर्ड के लिए। ऑलरेडी यहाँ पे टाइगर और राइनोस और एलिफेंट के लिए तो इस तरीके का किया ही जाता है, नेशनल लेवल एस्टिमेट देखा जाता है कि कितने हैं हमारे कंट्री में। अब यहाँ पे चौथा ऐड हो गया स्नो लेपर्ड। सिर्फ दो परसेंट टोटल हैबिटाट जो स्नो लेपर्ड का है वो अभी तक सैंपल किया गया है पॉपुलेशन एस्टिमेशन के लिए, क्योंकि स्नो लेपर्ड जो है आप लोग देख रहे हो स्नो वाले एरिया में जहाँ पे डिफिकल्ट टेरेन है वहाँ पे पाया जाता है और एक एल्यूसिव नेचर है स्नो लेपर्ड का तो वहाँ पे पाई जाती है, तो इसलिए टू परसेंट ही टोटल हैबिटाट यहाँ पे मिली है। अब स्नो लेपर्ड की बात कर लेते हैं, इसकी फैक्ट्स एंड फिगर्स है ये। सबसे पहला आई यू सी एन में वल्नरेबल है और ये आपका स्केड्यूल वन है इंडियन वाइल्ड लाइफ एक्ट में, हाईएस्ट प्रोटेक्शन इनको दिया जाता है। साथ ही अपेंडिक्स वन में भी है साइट्स में। साइट्स आप लोग देख लीजिए, convention on international trade in endangered species. साथ ही सी एम एस में अगर हम लोग देखें convention on micro migratory birds में, तो इसमें तो यहाँ इन दोनों की जो है अपेंडिक्स वन में है, तो अपेंडिक्स वन है, स्केड्यूल वन है, ये ध्यान रखना है। इंडिया में अगर हम लोग देखें तो स्नो लेपर्ड जो है वो हिमालय वाले रीजन और ट्रांस हिमालय वाले रीजन में पाया जाता है, ऑब्वियस है। थ्री थाउजेंड मीटर से लेकर फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड मीटर तक यहाँ पे पाया जाता है और वन लाख स्क्वायर किलोमीटर तक है। तो यहाँ पे हमारे हिमालय वाले रीजन कौन कौन है?
एक तो जम्मू कश्मीर हो गई, हिमाचल प्रदेश हो गई, उत्तराखंड है, सिक्किम है और अरुणाचल प्रदेश है। तो ये बस पाँच स्टेट में आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पे मिलती है। थ्रेट क्या क्या है, क्या क्या प्रॉब्लम है? सबसे सबसे प्रॉब्लम है कि इनका हैबिटेट फ्रैगमेंटेशन हो रहा है। जहाँ पे ये रहते हैं ना, वो छोटे छोटे टुकड़ों में बट रहे हैं। इलीगल किलिंग है, गलत तरीके से इनको मारा मारा जाता है। पोचिंग वगैरह है क्योंकि इनकी फर, बोन्स, क्लॉज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इंटरनेशनल ट्रेड में। और रिटेलिएटिंग अटैक है जो कि लोकल्स के द्वारा किया जाता है। कहीं भी, भी ये स्नो लेपर्ड अगर घुस जाते हैं तो लोकल भी उनको मारते पीटते, उनसे भी इनका जो है थ्रेट बहुत ज़्यादा हो जाता है। कंजर्वेशन एफर्ट्स देखें तो सबसे पहला है कि प्रोजेक्ट स्नो लेपर्ड है जो कि सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। इस तरीके का जो प्रोजेक्ट होता है ना, ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड है क्योंकि हर एक स्टेट में अलग अलग होता है, तो पूरे पैन इंडिया में तो चलाया नहीं जाता। जिस स्टेट में ऐसा टाइगर है या फिर लेपर्ड है, वो वाले स्टेट गवर्नमेंट जो है इसमें फंड प्रोवाइड करते हैं और अपनी तरफ से जो है कंजर्वेशन एफर्ट्स लेकर आते हैं, प्रोग्राम लेकर आते हैं, जिससे कि वो अपने स्टेट में जितने भी नंबर ऑफ टाइगर है, आपके नंबर ऑफ लेपर्ड है, उसको वो कंजर्व कर सके। तो इसलिए सेंट्रली स्पॉन्सर्ड है। फंड जो है आपका सेंटर की तरफ से भी मिल जाता है, स्टेट गवर्नमेंट भी यहाँ पे फंड प्रोवाइड करती है। और साथ ही साथ सिक्योर हिमालय है। सिक्योर हिमालय आपसे पूछा जा सकता है कि ये क्या है, तो आप लोग सोचो कि चलो हिमालय को सिक्योर करने के लिए कोई प्रोग्राम लाया जा रहा है, बिल्कुल भी नहीं, एब्सोल्युटली रॉन्ग। यहाँ पे आपका कंजर्वेशन है जो लोकली और ग्लोबली सिग्निफिकेंट बायोडाइवर्सिटी है, लैंड है, फॉरेस्ट रिसोर्सेज है, हाई हिमालय इकोसिस्टम में ये है। और यहाँ पे जो लोकल कम्युनिटीज़ की जो लाइफ्स और लाइवलीहुड है उसको इन्हेंस करने के लिए ये जो आपका फंड किया जाता है जीईएफ और यूएनडीपी के द्वारा। तो सिक्योर हिमालय है, तो यहाँ पे हिमालय को बेसिकली कंजर्व नहीं करते। हिमालय में जो लोकली और ग्लोबली सिग्निफिकेंट हमारा जो लोकल तरीके से बायोडाइवर्सिटी है, वहाँ की जो ज़मीन है, वहाँ पे जो फॉरेस्ट रिसोर्सेज है हाई हिमालय इकोसिस्टम में उसको, और जो हिमालय में रहने वाले लोग हैं और उनकी जो ज़िंदगी वहाँ की चीज़ों से जो बसी हुई है, डिपेंडेंट है, उनको यहाँ पे कंजर्व करना है। तो ये इसमें इस तरीके के प्रोजेक्ट को कौन यहाँ पे आपका फंड करती है, ये है आपकी जीईएफ और यूएनडीपी, ये ध्यान रखना है। तो ये तो हमारी होगी स्नो लेपर्ड के बारे में। अब आइए लगे हाथ चीता भी देख लेते हैं। तो ये न्यूज़ में क्यों थी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने अलाउ करी है सेंटर को कि वो इंट्रोड्यूस करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, एकदम से स्टार मार्क कर लीजिए कि अफ्रीकन चीता जो नामीबिया में है, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में, उसको हम लोग जो है सुइटेबल हैबिटाट अगर इंडिया में है तो वहाँ हम लोग इंट्रोड्यूस करेंगे। तो अफ्रीकन चीता अब हमारे इंडिया में आने वाले हैं, तो वार्म वेलकम, ठीक है। और ये यहाँ पे इसको इंट्रोड्यूस किया जाएगा, तो देख लेते हैं। ये जो प्लान है ना, ये पहली बार ऐसा नहीं है कि अभी किया जा रहा है, दस साल पहले की प्लान है। और यहाँ पे ईरान आप देखोगे तो सब स्पेसीज है एशियाटिक चीता ईरान में भी पाई जाती है, लेकिन वो इसको रिफ्यूज़ कर दिए कि वो यहाँ पे इंडिया के साथ शेयर नहीं करेंगे और गवर्नमेंट को वो फोर्स कर रहे थे कि अफ्रीकन वन के लिए वो यहाँ पे देखें। 2010 में क्या था कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक एक्सपर्ट पैनल को यहाँ पे सेटअप करी थी कि किस तरीके से चीता को इंडिया में री इंट्रोड्यूस किया जाए। तो पैनल ने रिकमेंड करी थी कुछ यहाँ पे नेशनल पार्क, जैसे कि कूनो पल्पर है और वेलावदर नेशनल पार्क है, ताल चप्पर आपका सेंचुरी है, वो भी यहाँ पे कि जहाँ पे हम लोग चीता को रख सकें। कूनो पल्पर जो है वो प्रेफर्ड लोकेशन है जहाँ पे हम लोग चीता को इंट्रोड्यूस करेंगे।
साथ ही सुप्रीम कोर्ट जो है अब एक थ्री मेंबर कमेटी भी बनाई है जिसके through national tiger conservation authority को गाइड दिया जाएगा और अफ्रीकन चीता को रीलोकेट करने के लिए डिसीजंस जो है यहाँ पे एक प्रॉपर सर्वे करके ही लिया जाएगा, एक्शन लेकर, एक्शन लिया जाएगा कि यहाँ पे किस तरीके से एनिमल को जो है ना यहाँ पे आपको इंट्रोड्यूस करना है। अब चीता के बारे में हम लोग फैक्ट्स एंड फिगर देख लेते हैं। सबसे पहले जो चीता है वो की स्टोन स्पेसीज है, वो भी ड्राई फॉरेस्ट के लिए, स्क्रब आपका फॉरेस्ट के लिए और सवाना के लिए। तो को, कोई एनिमल जो है किस तरीके के क्लाइमेट में रहती है, किस तरीके के लोकेशन में, वेजिटेशन में रहती है, ये आपको पता होना चाहिए, इसको रट्टा मार लीजिए। और की स्टोन स्पेसीज कहने का मतलब है कि ऐसी स्पेसीज ना जो कि Environment के लिए बहुत ज़्यादा Environment इंपॉर्टेंट हो, ऐसी स्पेसीज जिस पे दूसरे आपके स्पेसीज भी डिपेंडेंट होते हैं। जैसे चीता है, अगर चीता एक जगह से हट जाती है ना तो सिर्फ चीता हट जाती है तो इससे किसी को ऐसा नहीं है कि आपका कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। यहाँ पे अगर कोई भी इस पर इसके ऊपर अगर डिपेंडेंट है तो उनको फ़र्क पड़ेगी, यहाँ पे कुछ और भी जो वेजिटेशन है उनको फ़र्क पड़ेगा, यहाँ पे जो आपके Environment है उसको फ़र्क पड़ेगा। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है इस तरीके के स्पेसीज, इसको हम लोग की स्टोन स्पेसीज कहते हैं। अब यहाँ पे देखिए की स्टोन स्पेसीज जो है हाईली एक्सट्रीम हाईली इम्पैक्ट होता है कोई पर्टिकुलर इकोसिस्टम के लिए। अगर उसकी पॉपुलेशंस कहीं भी रह रही है तो वो काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट करती है इकोसिस्टम को और डिसप्रोपोर्शनेटली ये लार्ज इफेक्ट होती है हमारे नेचुरल Environment के लिए। ओके, तो जहाँ पे भी पाई जाती है तो इसलिए इसको की स्टोन स्पेसीज कहा जा रहा है। ऑफिशियली इसको एक्सटिंक्ट डिक्लेयर किया गया था 1952 में। ये one of the oldest big cat species है और इसकी एंसेस्टर से जो कि ट्रेस की गई थी 5 मिलियन ईयर्स पहले, यानी कि मियोसिन जो एरा था उसमें इसको ट्रेस किया गया था। ये हमारी वर्ल्ड की फास्टेस्ट लैंड मैमल है क्योंकि आपको पता है कि चीता बहुत तेज़ दौड़ती है। साथ ही प्रॉब्लम आप देखोगे तो ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट है, इनके जगह जो है वो ख़त्म हो रहा है, इनके प्रेस ख़त्म हो रहे हैं, इलीगल ट्रैफिक हो, ट्रैफिकिंग हो रही है जिसके कारण इनकी नंबर जो है ना कम होते जा रही है। आईयूसीएन की स्टेटस देखें तो अफ्रीकन चीता जो है वल्नरेबल है और एशियाटिक चीता जो है क्रिटिकली इंडेंजर्ड है और सिर्फ ईरान में है। एशियाटिक चीता आप लोग ध्यान रखिएगा कि ये ईरान में है और ये इंडिया के साथ शेयर करने के लिए ईरान इस तैयार नहीं है, लेकिन अफ्रीका वाले बहुत ही दरिया दिल है और वो हमारे साथ जो है अफ्रीकन चीता देने के लिए रेडी हो गए। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। तो ऐसी एशिएटन, एशियाटिक चीता जो है बहुत कम है और सिर्फ ईरान में है, इसलिए ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। अफ्रीका जो चीता है थोड़ा बहुत पाया जाता है तो इसकी स्टेटस वल्नरेबल है, तो ये ध्यान रखना है। अब थोड़ा बहुत हम लोग बेसिक देख लेते हैं, डिफरेंस देख लेते हैं कि अफ्रीकन चीता और एशियाटिक चीता में क्या फ़र्क है। एशियाटिक चीता जो है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्गर होते हैं, फास्टर होते हैं देन अफ्रीकन चीता से। और अगर दूसरी तरफ देखें तो पीपल बिलीव करते हैं कि अफ्रीकन चीता जो है ना वो फास्टर होते हैं, लेकिन ये मारिए गोली, फैक्ट पे चलिए, ठीक है, <laughs> कि एशियाटिक चीता ज़्यादा स्ट्रॉन्गर होते हैं और फास्टर होते हैं। अफ्रीकन चीता की बात करूँ तो ये सिर्फ ईरान में, सॉरी एशियाटिक चीता की बात करूँ तो ये सिर्फ ईरान में पाए जाते हैं, वहीं अफ्रीकन चीता की बात करूँ तो ये अफ्रीका में पाए जाते हैं।
तो ये तो बेसिक डिफरेंस रही एशियाटिक चीता और अफ्रीकन चीता। थोड़ा ध्यान रखिएगा क्योंकि इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ये चीता, टाइगर, स्नो लेपर्ड अभी तो बहुत पढ़ना बाकी है। वन हॉर्न राइनोस पढ़ेंगे, इन ग्रेट इंडियन बस्टर्ड पढ़ेंगे, काफ़ी और भी है जो इंटरेस्टिंग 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 स्पीसीज़ है जिसके बारे में अभी हम लोग स्टडी करेंगे। लेकिन मैं सोच रही हूँ कि आज यहीं तक रहने देती हूँ क्योंकि सारी चीज़ें अगर आप लोग एक ही बार में पढ़ोगे ना तो आप जो है कन्फ्यूज़न के साथ ही एंड अप करोगे। ठीक है, तो एक और यहाँ पे कंप्लीट कर लेते हैं। वन राइनो, ये वन हॉर्न राइनो जो है इंडियन राइनो इसको भी कहते हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए इसको भी देख लेते हैं, इंटरेस्टिंग है। रिसेंटली जो है एक स्पेशल राइनो प्रोटेक्शन फोर्स जो है वो ट्रेन की गई कि किस तरीके से पोचर्स को यहाँ पे कॉम्बैट किया जाएगा, रोका जाएगा और एनिमल बिहेवियर को यहाँ पे समझा जाएगा, जिसमें कि काजीरंगा नेशनल पार्क में इनको डिप्लॉय किया जा रहा है। तो ये जो फोर्स है ये रेस किया गया है, एक इनिशिएटिव है जो कि सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा लिया लिया, लिया गया है, जिसके थ्रू हम लोग राइनो की जो पोचिंग होती है ना टाइगर रिजर्व्स में, उसको हम लोग रोक सके। अब इंडियन राइनो के बारे में फैक्ट्स फिगर देखते हैं। जो ग्रेट वन हॉर्न राइनो है और इंडियन राइनो है, ये लार्जेस्ट है राइनो स्पीसीज़ की, जो कि नेपाल, भूटान, पाकिस्तान और इंडिया में पाई जाती है। और अगर इंडिया में आप देखोगे तो 2200 राइनोज हैं और 85% पॉपुलेशन जो है सिर्फ हमारे यहाँ है। राइनो अगर इंडिया की बात करूँ तो ये कुछ पार्ट्स में पाए जाते हैं, जैसे यूपी में है, वेस्ट बंगाल में और आसाम में। अगर world wild life fund data के हिसाब से देखें 2012 की, तो आसाम में 91% तक जो टोटल राइनो पॉपुलेशन है वो पाई जाती है और मेनली कंसंट्रेटेड है काजीरंगा नेशनल पार्क में, और कुछ जो है वो आपको पोबितरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में भी देखने को मिलेगा। अब इसकी IUCN red list देख ले तो ये वल्नरेबल है और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन में ये स्केड्यूल 1 में है, हाईएस्ट प्रोटेक्शन इनको दिया जाता है। थ्रेट अगर आप देखोगे तो इनको पोचिंग, हैबिटाट डिस्ट्रक्शन, फ्लडिंग, ये सारी चीज़ों से है। इंडियन राइनो की बात करूँ तो ये इनके हॉर्न यानी कि वन हॉर्न जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ही ज़्यादा प्रीसियस है, इसके लिए ही इसको इनको मारा जाता है। इंडियन राइनो विजन 2020 भी चलाया गया है, तो ये 2005 में ही लॉन्च किया गया था। ये एक एम्बिशियस एफर्ट है जिससे कि हम लोग वाइल्ड पॉपुलेशंस को यहाँ पे बढ़ाएंगे और at least 3000 greater one horn rhino को जो है ना वो 7 प्रोटेक्टेड एरिया में इंडियन स्टेट ऑफ असम में इसको हम लोग स्प्रेड करेंगे, वो भी 2020 तक। काजीरंगा नेशनल पार्क आसाम में है, जिसमें कि 70% वर्ल्ड की पॉपुलेशन यहाँ पे राइनो का देखने को मिलेगा। ये जो मिशन है इसका एम है कि राइनो को हम लोग काजीरंगा पार्क से और पोबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से हम लोग और भी 5 जो प्रोटेक्टेड एरिया है, जैसे कि मानस है, लाखोवा है, बुरा चार चापोरी कोचमोरा है और डिक्रू सिखोवा है और ओरांग है, इसमें हम लोग इसको लोकेट करेंगे। तो ट्रांसलोकेशन जो राइनोस का है वो यहाँ पे जो ऑर्डर है वो यहाँ पे दिया जाएगा पहले हायर अथॉरिटी का, तभी हम लोग इसको जो है अदर अदर स्टेट में, अदर स्टेट में क्या अदर नेशनल पार्क में हम लोग इसको जो है ट्रांसलोकेट करेंगे। तो इसलिए ये जो आपको वन हॉर्न राइनोस देखने को मिलेगा काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये सिर्फ इंडिया में ही नहीं पाई जाती है, ये आपको नेपाल और पाकिस्तान में भी देखने को मिलेगा, भूटान में भी है। तो ध्यान रखना है कि कौन कौन से एनिमल कहाँ मिलता है।
कहाँ पाया जाता है, लेकिन 85% पॉपुलेशन हमारे यहाँ ही है। एटी फाइव होगी कि 70 ना, नहीं 85% पॉपुलेशन हमारे यहाँ है। तो इस तरीके का भी ध्यान रखना है। और इंडिया में भी कहाँ कहाँ पाई जाती है ये भी ध्यान रखना है। इसकी I U C N red list क्या है, इसकी स्टेटस क्या है, इसको किस तरीके से कंजर्व किया जा रहा है, हमारे यहाँ कोई प्रोजेक्ट चलाया जा रहा है कि नहीं, तो ये सारी चीज़ों का ध्यान रखना है, ठीक है। तो आज यहीं पर रखते हैं, कल हम लोग एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ स्टार्ट करेंगे जो कि है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये आपकी एक स्पीशीज़ है, बर्ड्स है, इसके बारे में जानकर आप लोग को भी बहुत अच्छा लगेगा, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये लेसन अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है, आप लोगों को ज़रा सा भी अच्छा लगा है या फिर आप लोग को मदद हुआ है, कहीं से भी आप लोग को लगा कि अच्छा ये चीज़ें याद नहीं हो रही थी, मैम के पढ़ाने से याद हो गई, या फिर चलिए अच्छा लगा, आपको समझने में इजी हो जाती है, चीज़ों को रिकॉल करने में इजी हो जाती है, तो आप लोग इसके लिए बस लाइक कर दीजिए, और तो कुछ नहीं चाहिए मुझे। <laughs> मैं जितना मेहनत करती हूँ उसके लिए बस आपका एक लाइक चाहिए और प्यारा सा कमेंट। आप लोग जब थैंक यू मैम कहते हो या फिर कुछ भी अप्रिशिएट करते हो ना, तो दिल से बहुत अच्छा लगता है और, और अच्छा मन करता है कि आप लोग के लिए अच्छे अच्छे वीडियोज़ लेकर आऊँ, ठीक है। तो चलिए इतना बहुत हो गया। और अगर कोई भी डाउट कोई सजेशन है तो आप तो फ्री हो कि मुझे आप कमेंट कर सकते हो, मेल कर सकते हो, नो प्रॉब्लम नो इशू, मैं हमेशा आप लोग को सपोर्ट करूँगी। साथ ही आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि जब भी मैं यहाँ पे कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी, ठीक है। और हाँ, ऑपरेशन जो मैं ज्योग्राफी ऑप्शनल के लिए बात करी थी उसके लिए भी आपको एक वीडियो मिल जाएगी जिसमें कि आपको चैनल का नाम पता चल जाएगा, साथ ही आप लोग वहाँ से जाके ज्योग्राफी ऑप्शनल के सारे वीडियोज़ देख सकते हो। तो आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू.